पिता धर्म, पिता स्वेग, पिता ही पर्मन तो पहा, पितरी प्रती मातन्य, प्रियंते सरदेवता दुनिया में आया है तो फूल खिलाएं जाओ, आसो किसी के लेके खुशिया लुटाएं दुनिया में आया है तो फूल खिलाएं जाओ, आसो किसी के लेके खुशिया लुटाएं जाओ, दुनिया में आया है तो चोटी सी जिन्दगी है ऐसे गुजार दे अपनी बिगाड के भी किसी की सवार दे, किसी की सवार दे जो हो पर आया उसे अपना बनाए जाओ, आसो किसी के लेके खुशिया लुटाएं जाओ, दुनिया में आया है तो कुमार, कुमार, हैं क्या, कहां खोगे? दूर सपनों की तुनिया में, जहां रेश मी रातों में शेहनाई की दुन्द बराबर इसी तरह कुंचती है जनाब, आप तो अच्छी खासी शायरी फर्माने लगें सौबत कासर है प्रभाब, वरना बन्दा किस काबिल है अच्छा तुमें बताओ, क्या? ऐसा समंदर का किनारा हो, रुपैली तनाई हो, और पास में आप जैसे हसीन में पुपा हो अच्छा, कुमर्ट, एक बात पुछू? इर्शाद क्या हर एक के जिन्दगी में उती हमता है जब शेयनाया बज़े हर एक के बारे में तो मैं नहीं कह सकता, मगर आपकी जिन्दगी में ये मुबारक दिन जरूर आएगा अच्छा, जनाब को मेरे जिन्दगी के बारे में क्या पता? अजे, खाक सार से बेदर और और को नहीं सकता ये? जानती हो प्रभा मेरे मन में क्या-क्या अर्वार का क्या-क्या? पढ़ाई के बाद मैं काओ चला जाओंगा और फिर बापुजी के सारे बोज अपने सर पर उठा लूगा और मा का बोज मा का बोज? मा के लाडली बहु समालेगी क्यों? ए समालोगी न? जी जान्जी निलू, कुमार की चित्थी आई है लिखता है कि हम लोगों को मिल जूल कर खेती करनी चाहिए यह बदरंग तब तो बदरी भाया किसी से उधाज मांगने की जरूरत ही नहीं घर बैटे ही मज़े दो हाथ जमीन है न? इसलिए घर बैटे ही मज़े से अरे जिसकी पचाछ भीग है जमीन है उसके दिल से पूछो मिल जूल के खेसी करनी चाहिए कुमार का सब सिर्फिरा हुआ कुमार का सिर्फिर बिया? जी हाँ सिर्फिरा है तुमारा मेरा तुम को होगा यह पाउगल तुम गद़ हो मैं गधा हूं बदरी भाया, आप बड़े हैं, इसलिए मैं कुछ कह नहीं रहा लेकिन मैं एक दिखा दूँगा जुप रहो जा मैं दिखा दूगा एक दिन सबको, कॉन गधा है अरोल, किसे धुन रहे हो? वो मेरी बकरी है न? बकरी? हा सनातन भईया, वो बकरी भाग आई है, मैं उसी को धून रहा हूँ, बकरी मंदिर में, वो सुनो, बगिया में तुम्हें पकार रही है, जाओ जन्दी जाओ, अच्छा सनातन भईया धिर धिरे बोल मेरी पायल के खूंगरू धिर धिरे बोल मेरी पायल के खूंगरू, चम चम का राज कोई जाने ना धिर धिरे बोल मेरी पायल के खूंगरू, चम चम का राज कोई जाने ना जरी जरी हवा, जरी जरी हवा, जर्पे न उड़ा, मेरे बालों की फूल से ना कुश्बू चुरा, जरी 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 हवा, जर्पे न उड़ा, मेरे बालों की फूल से ना कुश्बू चुरा, मुझे जिसने दिया है ये अल बेला फूल, मुझे उस पे है नाज कोई जाने ना धिर धिरे बोल मेरी पायल के खूंगरू, चम चम का राज कोई जाने ना दिर दिर बोल मिरिक पायल के घुंगरूं चम चम का राद कुई जाने ना कर दो दौध करका राद कर दो तुझे तुझे चाहे इसकी फबर क्यों गुलाबी, गुलाबी है मेरी नजर केरी तितली तुझे, क्या है इसकी ख़दर क्यों गुलाबी, गुलाबी है मेरी नजर मेरी आठ fif deer वे आजा, कहां से ये दंख ये राजों का राज कोई जाने न아 धीर धीरे बोन मेरी कायल के घुंग रूनो चम चम का राज कोई जाने न धिर धिर बोल मेरी पाय के भूबरू चम चम का राज कोई जाने न मेरा तन है यहाँ मेरा तन है यहाँ और मन है कहाँ वही जाने जो समझे नजर के जबा मेरा तन है यहाँ और मन है कहाँ वही जाने जो समझे नजर के जबा मैं नहोथो पिला पी बनवा की दिर कहां पजता है साज कोई जाने न दिर दिर बोल मेरी पायल के घुंगर चम चम का राज कोई जाने न अदूरा कर दो खरते हैं पर अब मज़ा चाहता है एक सार निचारग के बात करो देखते नहीं हम इस वक्त राज कुमारे संयूका बनकर घोड़ेपड सावारी कर रहे हैं राजकुमारी संग युगता, क्या मतलब? अरे पुथू, उस रज तुम्ही ने तो पृथिराज और समीता की कहानी सुनाई थी लेकिन तुम्हारा पृथिराज कौन है? ना बाबा, अपना कोई पृथिराज पृथिराज नहीं राजकुमारी जिने मुझे मारा क्यों? उनकी खुशी उनकी खुशी? और अब हम अपने खुशी बताए बताओ उताओ, उताओ, चलो अज़े के करेओ हम भाक्षी क्यों है हम भाक्षी क्यों है दिन में क्या सपने देख रहे हैं? सपना नहीं हावाई जहाज देख रहा था हाँ अब तो तुम हावाई जहाज ही देखोगे क्या मतलब? विलाइच हो जाना है वो किस लिए? पहने के लिए यहां की पढ़ाई के लिए क्या मतलब? मतलब है की समझे कुछ कहा ही नहीं तो समझें सब कुछ कहना पड़ी का क्या कुमार तुम्हारे लिए बहुत ही अची खावाल लाया क्या है पिताजी? वो तुम्हारे प्रोफेसर है क्या ना माम का? शर्मा शर्मा आज मेरी उनसे मुलाकात हुई थी अच्या तुम्हारी बहुत ही तारीफ कर रहे थे कह रहे थे कि कुमार जिससे स्टूडेंट को तो बिलाज जाना चाहिए और जानते हो मैंने क्या फैसला किया है क्या? मैं तुम्हें बिलाद देजूंगा जी हाँ यही बात मैं प्रभाद से कह रहा था क्यों प्रभाद आप मुझे इतना चाहते हैं यही काफी है मेरे लिए मैं आपको और तकलीफ नहीं देवा चाहता तकलीफ लो इसमें तकलीफ की क्या बात है मेरे कहने के मतलब यह है कुमार अगर आज तुम्हारी जगर मेरा अपना बेटा होता तो क्या मैं यह तुम्हें जानता हो पिताजी मतलब मादर उगर कुछ नहीं तुम्हें बिलाद जाना ही पड़ेगा अच्छी बात गुड लेकिन पिताजी मेरी एक कर्स है बोलो मुझ पर आप जितना कर्च करेंगे वो कर्स रहेगा मंजूर और वो कर्स तुम्हारी और तभा की शादी पर उसल हो जाएगा क्यों प्रभात मैं भी क्या यह बातें तुमसे तुछने लगा क्यों हात अगिला ऐसे नहीं ऐसे यह क्या स्वेटर मैंने अपने हाथ उसे बुला अच्छा सोचा था जिस दिन तुम्हे बिना शक्र की चाह में थी लगी उसे देंगे पसंद है क्या स्वेटर या साथ बजने दो कुछ कहना है बहुत कुछ कहना है राच्छा पिता जनी तुम्हारे बारे में पता है तो मैं यही सोचती रही कि आज तो मैं जल्दी नहीं जाने दूगी बाते करूगी बहुत से बाते है यह कहोंगी यह कहोंगी कहोंगी क्या कहोंगी सब कुछ तो भूल गए बिल्कुल ऐसा होता है ऐसा ही होता है यह के से मालूप एक किताब में पढ़ा था क्या यही के जब तो ब्याद वरे दिल पिछरते है तो फूली कोई बाते याद आते है और जब लिलते है याद आई होई बाते फूल जाते है यही आई प्वश तो मीजर गुम्गुर रहा तो मरी आका में रुशने तुम्हारे होटों पर मुस्कुराहट, तुम्हे जरूर कुछ हो गया है, जरूर कुछ हो, हाँ, तुम्हे इश्क हो गया है, महपस हो गया है, लग हो गया है तुम्हे, भाई साथ, शादी का बंद बस कर लिया लग, तब मिलाओ हाथ, तुम्हेरा दोस्य का दुश्मन है, मे जरूर करना पड़ेगा, मेरी भाई, कर ले, तेरी भी पाच्छलाज रुपे हो जाएगे अचा सुद, मैं कहरा था के शादी के दिन, एक फर्सक्लाश डिनर मंगता हा, डिनर चलेगा न, ने तो तो लेमोन और आइस जोड़ेवर बाइसक्री में मामला पता देगा, वो नहीं चलेगा आइसक्री खिलेगा नहीं है, आइसा ही होगा शान्ती, शान्ती, क्यों घट पर उठा रहता है, चली गई है, अभी आजाएगी आप आजागी कहा गई है वो आ लगा है शाथे, कहا गई ही तू मैं पूछता हूं किन है गई है बाब मैं, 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 मैं जाता हूं तू उदर दी देख मैं आज आख़ी बार कहे देताँ फिर तू उदर गई तो टाजे तो चोने रखोगा जिन नीलू को क्या हो गया है? अब तुमें क्या वता हूँ? उस दिन गुस्से में तुमने नाजाने क्या क्या काई दिया है तो देवर जी नाराज हो गया उस तूटी हुई दिवार को पक्का कर रहे है ताकि हम लोगों का आना जाना बिलकुल बंद हो जाए इसका दिमाग तुनहीं खुराफ हो गया है देखता हूँ दिलू दिलु मैं ये ये पूछता हूँ क्या हुरा है तुम कौन हो जो पुछने वारे मैं कौन होता हूँ पूछने वारा मैं कहता हूँ मेरी ज Image Vallahi ने तुम ये दिवार नहीं ख़़ी कर सकती आप सुनली दिया कान खोड़ के कि मैं ये दिवार खड़ी करके ठोग था तोई दोग था तोम परश चौरब ख़ड़ागे है रिस्ता बंद करो ये सब बंद करो भाई तुम क्या कर रहे हो मद्री में या निलू मैं कहता हूँ, यह हीटों की जिवार इतने दिनों के प्रेम बंधनों को तोस्क गेगी मैं कहता हूँ, मैं नहीं उच्रे दूँ आए जिवार मैं इसे उठा के छोड़ूँगा गिराओ इस जिवारेगी, नहीं गिराओगा क्यो नहीं गिराओगे नहीं क्या हूं। ऑफिन फेंटा पाफूची रीलू मा कहता हूं ये बिदॉबी, ऑफूची, पाफूची क्या देखा यन्हें अंदर आजयाना। कधे कहीं कर ये फेलीए नहीं तो हूं। पाफूची, लाहेु हिए॥ बेटा कुमार, जब पिता जी मरे थे, तो मेरी उम्र भी तुम्हारी ही ज़नी थी, पढ़ाई लिखाई छोड़ कर, पुर्खों की थोड़ी बहुत जमीन जादाद देखने लगया, मगर मैंने ये कभी नहीं सोचा था, कि तुम्हारा भाग भी मेरे ही जैसा होगा, मैं कहूं, चुप रहूं न, बेटा, अरुन, तुम्हारी मा का बड़ा लाडला बेटा है, मैं चाहता था, कि इसको खूब पढ़ाऊं, लिखाऊं, और सही इंसान बनाऊं, लेकिन, आप बि मैं आपकी इच्छा पूरी करना मेरे करते पे, मैं सौगन खाके देटाओं, बाबुजी, आज से अरुन की सारी जिंबेदारी मुझ पर दे, उसे पढ़ा लिखा के, एक सही इंसान बनाऊंगा, आपकी देनर कीजिए, अरे ओ, शांसी की मा, क्या मामे की सुवाँ था रही मैं नहीं जाओंगा, आबे जी, नीलू कहां है रे, ताब जी, वो, वो शायद नहीं आएगा, डरता है, कहीं मैं फिर उसे गधा न करूँ, ने, ने, मैं नहीं जाओंगा, नीलू, मैं आगया, जो जी में आता है, कहता लो, जितनी गालिया देनी है जिदो, अच्छे हो जाओंगा, मैंने जो गध्यपन में वो दिवार खड़ी की है, उसे हम दोनम मिलके तोड़ेंगे, प्याओंगा, अच्छे हो जाओंगा, भजन सुना अपने, अच्छे की हािए, कैसे है, प्याओंगा, भजितनी हारी बpine, बिसियुनिट आपजे आपस्गे, और बेरे दे किवारे में थे मिलके दीदिदे होज़े तोड़े है दिदीष दिर्ट भावर्श आपस्ट एड़े, जऄ भूसमेंगा में आपस्ट बावरे, राम राम हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे तुम अपना जीवन मिटा देना चाहते लेकिन मैं ऐसा नहीं होने तुम्हे अपने बारे में सब कुछ खुदी तै कर लेने का तुम्हें कोई अपनी कोई दूसरा भी तो है उस दूसरे को मैंने कभी अपने आप से आलब में ही समझा प्रफ़ तो फिर मुझे अकेला छोड़ कर क्यों जा रहे हैं एक फर्स पुरा करने है मरते वक्त बाबुची ने और उनका हाथ मेरे हाथ में दिया था उसे आपमी बना ले के लिए तो क्या मेरे साथ रहने से तुम्हारा फर्जा दुरा रहे जाएगा मेरे प्रफ़ ये बात नहीं मेरे सिंदगी उल्चनों और मजबुरियों से भरी हुई है तुम उसमें आकर पश्टाएगी कॉमार मैं तुम्हारे दुख बाट में आऊगी तुम पर बोजबने क्या तुम्हे मुझ पर भरुस नहीं है भरुसा है प्रफ़ा अपने आप पर भी भरुसा है लेकिन आने वाले वक्त पर भरुसा नहीं कल हम सोच से के आने वाले जिंदे की कितनी अच्छी होगी उसमें सुख होगा, खुशी होगी लेकिन वक्ते हमें कुछ भी नहीं थे, कुछ भी नहीं थे तुम मुझे गलत न समझता है गलत? मैं होती कौन हूँ तुम्हे गलत समझने वाले? आज तुम मैंने तुम्हे सही समझे अपनी बात रखने के लिए तुम किसी की जिंदगी से खेल सकते हो यह मैंने कभी नहीं सुची था, कभी नहीं सुची था तुम्हारा मेरा संब्दी क्या है? अकर संब्द नहीं होता, तो तुम्हारी आँखों में आशुक की वात है पहुच डाल में दे, बाभा मुझे तुम्हारी मुस्कुराटों के सहरे चाही जिन्दगी पर करोना देकर मुस्कुराने को कहते हो कुमार इससे अच्छा है मुझे मार डाला, मेरा घला घुर्टो इसे हिम्मत हादने सुची जिन्दगी नहीं कटे की प्रभाद और फिर हर प्यार का अंजाम शादी तो नहीं है इस दुनिया में जैसे फूल और भारा वैसे चांद और चकुर भी तुए है प्यार दोनों जगा है कहीं मिलन में, कहीं जुधाई में बिछड कर जिन्दगी एक जिन्दी के है परभाद मुझे फूल जाओ अबरभाद मुझे फूल जाओ बिछड कर तुझी सकते हो, कुमार लेकिन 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 भूल कर में जिन्दगी कुमार मुझे क्या करना होगा कुछ तो बता जाओ कि मैं खुश रहना होगा सुखी रहना होगा इसी संदोश के सारे मैं अपनी सौगन पूल कर सकूँगा दुनिया में आया है तो फूल खिलाए जाओ आसो किसी के लेके खुशिया लुताए जाओ दुनिया में आया है तो आया था प्यार से तो जाना भी प्यार से करना गिलाना कोई जाती बहार से आया था प्यार से तो जाना भी प्यार से करना गिलाना कोई जाती बहार से जाती बहार से दिल पे जो भीत रही दिल में छुपाए जा पासो किसी के लेके खुशिया लुताए जा दुनिया में आया है तो है आया बेटाए जाना इसके लिए लड़का ढूंते घूंते जूंते मेर जूतों के तले तक यह राप डेटा दिखाना पना हाई दिखाना नही डूरार मेरे की पांता पंगर दिनमेर अवश्य हो जाएगा पिर हो ठोब दिया ना ए पापा माने कहा न चोग दिया है परी हो शहार बनतिया चल दिकाँ हाथ यह मेश यह बिश्यर और यह खन्याद कन्या तो वह है पंड़ेश को नई बात बताईए यह खन्याना गुम्रेश हमार लिख कर दो अश्यर खन्याद यह खन्याद अचैन लड़का खाते भी धी ढर का अँभशी होगा तो फेरे आपकी दक्षिना भी और आपकी तश्यौगा के बोने अचैन अचैन आपके बने अचैन जारू अचैन प्राइशी वसंदी, प्राइशी वसंदी अरे अस्ते क्या निकाल देना? तुम ही निकालनो न? कम आले अरे अरूप आज एक बढ़े मज़े की बाती कुई हो दो? दो पूछनो क्या हुआ अच्छा बता क्या हुआ? आज मैं जाने सुबाइशा बाबा कहां से एक जोशी कुली आए और वो कहीं लगा के के तुम्हारी शादी बहुत जलता अरे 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 उन तुमे कैसे मालूम हुआ? मुझे शकल देखने से सब कुछ मालूम पढ़ जाता है अच्छा तो बताओ उसने और क्या क्या कहां? बताओं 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 इसने कोका के ख़गा ख़गा हाँ बताओं तुम्हारा बर्ः लग्रा हुगा लूला हुगा काना हुगा जूट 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 साथ जूट तुम्ही बता दो मैं सच क्या है सच तो यह है कि उसे तुम्हारा शाधी को बाती है तुम्हारा अब देख कर यह कैसे हो सकता है हो सकता है हो सकता है पालाव कर दो आँखे हमारी हूँ, सपने तुमारे हूँ दुनिया में जब तक चांद सितार हूँ आँखे हमारी हूँ, सपने तुमारे हूँ दुनिया में जब तक चांद सितार हूँ आँखे हमारे हूँ, सपने तुमारे हूँ लाथ जमान के मौसम बदले ना तुम बदलो ना हम बदले लाथ जमान के मौसम बदले ना तुम बदलो ना हम बदले ना हम बदले एक दूसरे जे हम साथ सहारे हूँ, आँखे हमारी हूँ, सपने तुमारे हूँ दुनिया में जब तक चांद सितारे हूँ, आँखे हमारे हूँ सपने कुमारे हूँ प्यार भराये जादू न तूटे कोई हमारे खाब न लूटे जादू भराये जादू न तूटे कोई हमारे खाब न लूटे खाब न लूटे सब कुछ दुनिया का खाब हमारे हो आँखे हमारे हो अपने कमारे हो अपने कमारे हो माजी मास्तर बाबो ने कहा है कि आरुन भाहिया कुछ नहीं पढ़ते लिखते और ये चिठ्ठी कमार भाव के लिए अच्छा इस चिठ्ठी मुझे दे दे और देख कमार से कुछ मर कहना हाँ क्या मर कहना हाँ कुछ नहीं कुछ नहीं बेतर क्या चुपा दियो यो दिखा लो दिखा लो माँ मैं जानता हूँ आरुन तुमें बहुत प्यारा है वो मुझे भी बहुत प्यारा है जान से भी ज्यादा लेकिन उसके दोश को चिपाने से वो और भी दिकर जाएगा और फिर और फिर मैं बाबुजी को तियाफा वच्छन कैसे फूरा करूँगा माँ कुछ खाने दो माँ वो जो बहुत फूख लगी है फूख लगी है जल मैं तेरी फूख मितादाओ अच्छी तरह मितादाओ जल जल में प्राइग माँ माँ अच्छी क्या कर रहा है कववे उडा रहा है आकते बोल शांती आकते बोल क्या है देख शांती बड़े भीया ने मुझे सकम्रे में बंद कर दिया आज खाना पिना सब कुछ बंद बहुत भूख लगी है खाना ले आना खाना ले आना अच्छा हुआ रहा एक जनों पास हुखेगा ना तो प्रेट बिल्कुल साफ़ी देगा समझा शीष शीप अरुन का खाना कहाँ है मां तुन्ने अरुन का कहना नहीं परूशा अब ले, तु ही ने तो कहा था अज खाना मत देना हाँ, मैं कहा थू था, तिल से थोड़े चाह था भगवान करे रोज बड़े भईया मुझे इसी तरह कमरे में बनका दिया करें भ़ले करे, मैं तुझे रोज खाना और खिलाने वाले नहीं काना, फिल्ड़ा सा, अरे काना अरून? आया बरबया! अरून? आया! अरून? आया बरबया! तर्वाजा खोल? ओधेगोता हुए घजरत बहुत नाराज है चल आज की लिए माव कर देखना से नहीं हो राज भईया, मैं हाथ जोड़ता हुए मैं हाथ जोड़ता हुए मुझे आज मावर्ट मस्तर हुए अपराथ क्या मुझे सजा मिलने हैं चाहिए मिलेगी मिलेगी हिखके मारे भूग के हिचकिया ने लगी? मुझे शाफ नज़र आ रहा है भूग लगे और भूग नहीं लगी अरे मकश करने पर और जादर में लगे देखो मा, अपने शुपूत के आपना तो देखो, क्या खाऊंगा नहीं सुना मा, मारे भूट के हिच्च के निकल रही है क्यों नहीं खाएगा रहे अरे कैसे नहीं खाएगा जुरूर खाएगा आस तो उसे मेरे हिच्चे की खीर भी खानी पड़ेगी चल्ब भाईया बाग में लोक्ट पिने माइन, what would happen to you for example, if you were kept with your head under water somehow I'm sure you have found that answer to the question I don't अरूण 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 बहुत निदारी है अर्या यह चाई पीलो, सब निदार की राद भर पढ़ती है hostel में ना तुभी चाई मिलती है न कोफी तब तुन कितना ख्या रखती है परिशान मत करशानती अरे क्या हुआ अभी तो अच्छा बला हस रहता हस रहता इसलिए शायद अब रोना पड़ेगा अरे वाँ हसने की बाद रोना भी पड़ता है क्या मैं तो कभी नहीं रोंगी तू क्यों रोएगी रोना तो शायद मुझे ही पड़ेगा लेकिन क्यों मुझे शायद मार पड़ेगी मार क्यों पड़ेगी भाईया शायद उफो शायद शायद से अकर मुझे गुसा आगे न तो तुझे अब ही रोना पड़ेगा ए बोलना क्या बात है आज इम्तिहान का नतीजा निकलने वाला है नतीजा? तुही या सही या जान निकली जा रही है जान तो नहीं हाँ, लेकिन इम्तिहान का नतीजा दरोर निकल चुका है कब? कॉल तुझे कैसे मालूफ? मैं दुकान पर सुधा रहने गई थी तो वहाँ डाकी आया और उसने एक चिथी बड़े भाया के हाथ में रखती वस फिर क्या था? चिथी पढ़ते ही बड़े भाया का मुह घुस्से से एक दर लाल हो गया लाल हो गया? हाँ और उनने फॉरन रामू से कहा बलाना मेरी बेट और बुलाना और उनको बेट? और बेट लेकर वो तुम्हारी तरफ इस तरह दोड़े इस तरह दोड़े जैसे अभी तुम्हारी हड़ी पसली एक कर दने वाले है अरे वो तो शुकर है मैं बीच में आ गई मैंने कहा भया जाने तू बिचारा आपके फेल हो गया है आते क्या तिस अलपास हो जाएगा मजा आते शानती अरे मारे मा चोटे भईया चोटे भईया कोहें बड़े भईया बलाये थे जाओ बुलावा हो गया तुम चलो मैं आता हूँ और मार भी खाता हूँ शानती तू भी चलो ना बाबा ना दो भाईयों के बीच में तो नहीं आती अगर एक आज मुझे भी कहीं पड़ गई तो अच्छी बात है महीं जाता हूँ और हाँ देखो अगर जादा पड़े तो मेरे पास चले आना हल्दी तूना लगा दूंगी कि अगर दूना इदर आओ जानते हो इम्तिहान का नतिजा निकला है जी क्या उमीद रखते हो जी यह भाई फैल फैल जी नहीं पास पास जी नहीं फैल फैल भाईया इस बात तू मुझे माफ कर दो मैं आते के आते साल जरूर पास हो जाओंगा आते के आते साल? मेरा मतलब है कि अगले साल मैं जरूर पास हो जाओंगा अरे बोड़म, तु इसी साल पास हुआ है जी? अज कुमा सेब? और वो भी पहले दर्चे में मां कर लेनी तु दिनने होगी जाओंगा तु जट पत मिठाई के इंज़ाम कर और सारे घाओं को मुँ मिठा कर आदे हमको मत मैं जाओंगा देखता तु इससे से अपनी कामयवी मत सोचना इसमें इसमें बाप जी के हाशिश का फले चांती के बाप जी तोख दिया शांती की माँ मैं पूछता हु तुमें कभ अकल आएगी मैं बाहर जा रहा था और तुमने बीच्वाश में बाहरा तुमने पूछ गही हूँ कहां जा रहे हो कभ लोटोगे घर पे आकर खाना मैं शांती के लिए लड़का देखने जा रहा था पास वाले गाउं में एक बहुत ही अच्छा लड़का है, बात बक्ती हो गई फिर देखना तू खड़ी-खड़ी यहां क्या सुन रही है, चल अंतर और देख मैं बाहर जा रहो, फिर न पी यहां से आवाज लगाना बाबा मेरे लिए नहीं को बादर इंगला अलौश यह झामेज जावे जावे जावete ऩो ते पहार आज़ो ओ अ फ लूटाव कैना तो आढावे ज आढावे दे जिपहावे जतby आढावे आ statements आवे ओड़। आड़ नहीं的话 आढ़क?" अभ़ो देख, जातो रहे हैं जब फुकाना, और देख ऐसे बोला Nielu kaka reperू हाँ, और जोर से Neloc! पेटा!! जैशिव शंपू। जैशिव शंपू। विलू। ईहरुन बाबा रे..... बाबा कुछसे महेद लो संबल करे ना, रहा? क्यों भे मूझ रे। जिल्जा क्यो रहा है ? जीरु का मैं, मैं, मैं.. यह बखरी की तरह मैं, मैं क्या कर रहा है ? तो मेरा दुष्मन थाई, तू के जनम की दुष्मन ही मुझे ले रहा है। मैं शुब्दाम पर जा रहा तक फिजे दर बुला के लिकर चाल दिया। अब काम तेरा क्या सर रहा है। तुम तब भी बूशना चाता था कि तू कहा जा रहे हो। यह तो तब भी बूश सकते थे जम बापस लुखिया। अगा निलुका का शांसी। शांसी का नाम ले ले रहाने कहना। चलना आज कुमार दर आदा तुझे अपिट्वाया तो मेरा नाम ने कुमार जाना। पिछले का छोड़ो कुमार, लेकिन आज का उधार जरूर मैं चुकता करते हैं कुमार, ये देखी अपने छोटे भाई की कर्सूर, अरे मैं शान्ती के लिए लड़का देखने पासवाले काउ जा रहा था, पीछे से कोकर सब सत्यानाज कर दिया एक काम करो निलू, दो पाओ आगे, फिर दो पाओ पीछे तेलो, फिर जा पर जोबरा हो जी जोड़े, सुवजबे और कोई काम ने मिले, चल बढ़ जाके, चल जोड़े, पाओ जोड़े ही ने, अरे शुप शुप काम में, बस टोक देते हैं पीछे, तुम तुम शान्ती से बैसने लुगा, शान्ती से बैसने लुगा, छोड़ो जी, ओखो, मेरी बात तो सुनो, अच्छा, बता, तुम्हे शान्ती के लिए लड़का पहिए ना, यह, हाँ рушा। अए, अच्छा, हाँ हाँ छाईए, अच्छा, अक्छा, फरस करो, अरून अपने आपको αλλάगाल निकाले तो अपने आप को, हाँ क्यों लड़का पसन नहीं ही, आरी अरून जाता अच्छा दावाद मिलेगा कहाँ जै शिव शम्भू, जै शिव शम्भू बदरी भाईया सच कहते थे क्या, कि मैं गधा हूँ मैं सच मुझ गधा हूँ जै शिव शम्भू कहा जाने पाका? पील नडगा ढूड़ने नहीं जाने जाने जो ओम जो प्रहो जी कुमार, कल नए साल का उत्सव है न वहाँ शान्ती और अरुन की शादी पक्की होने का ऐलान कर देंगे काका, जै शिव शम्भू जै वजरंग, जै वजरंग हाँ मुआ जै GUY ौै की सुपम की शारे शारेव इढ़िया, हाँ रेख आप मुआ प्सकर कर सकते हैं हुआ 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 है ऐ बड़े जोर की धूप जले हिस धूप मेरा रूत उसने जरा पगड़ के चांग करदे वो देखे जबसे पेरी चान बुरा है देवाने का हाल गोरी जड़ा जुलफों की ठाओं कर दे जब से बोला दिल पर मेरे तेरे प्यार ने हला छोड़के मैंने खली मुहला थाम लिया तेरा पला जब से बोला दिल पर मेरे तेरे प्यार ने हला छोड़के मैंने खली मुहला थाम लिया तेरा पला चोड़के मैंने जनी महला, साम लिया तेरा पला लगा है जब से नजर का तीर, तडप का है तेरा दिल गीर ओ गोरी जड़ा जुलफों किछाओं कर दे, ओ गोरी जड़ा जुलफों किछाओं कर दे तेरे जैसी कोई न देखी कली न जाकत वाली बड़ा नसीबो आला होगा तूझ सकीमत वाली तेरे जैसी कोई न देखी कली न जाकत वाली बड़ा नसीबो आला होगा तूझ सकीमत वाली पड़ा नसीबो आला होगा तूझ सकीमत वाली जिया जब जिलने मुझे मजब तो आये चल कर इतनी दूर उसा यह जोरा पगड़ी की छों कर दे उसा यह जरा पगड़ी की छों कर दे मेरे जन्नत सया तेरी दो आखों की छलिया खिली रहे मेरे दिल में तेरी मुसकानों की कलिया मेरे जन्नत सया तेरी दो आखों की छलिया तेरा दिल है तेरी जागी इसमें तेरी ही तस्वीर वो गोरी ज़्यदा जुल्फों की छाओ कर दे वो गोरी ज़्यदा जुल्फों की छाओ कर दे वो देखी जब से तेरी चाल बुरा है दिवाने का हाल वो गोरी ज़्यदा जुल्फों की छाओ कर दे वो गोरी ज़्यदा जुल्फों की छाओ कर दे कर देख़ हाँ कर देख़ कर देख़ मा क्या और उनको कल ही जाना होगा हा मा मैं कहूँ दो-चार दस दिन बाद जाए तो क्या हर्च है बढ़ाई में हर्च होगा मा वाकर जब जाना है तो दो-चार रूस पहले क्या दो-चार रूस भात है मैं शोत रही थी के उसकी चले जाने से यह घर सुना हो जाए यही ना लेकिन मा उसका जीवन सवादने के लिए हमें यह सुना पन सेहना ही पड़ेगा खावना फिन आची तरह मिलेगा नवहाँ हाँ मा तुम बिलकुल फिकर न करो, हुआ हर चीज मिलेगी नहीं नहीं दोस्त मिलेंगे, नहीं नहीं बाते सिखेगा, नहीं नहीं चीज़े देखेगा और माँ फिर वहीं बाते हाँ हाँ कुमार बेटा यह सोईतर तु कभी पहनता है नहीं पर उनको दे दू क्यों बेटा तुझे कुछ मा ऐसी कौन सी चीज है जो मैं अरूम को नहीं दे सकता हाँ बेटा तुने उसके लिए क्या कुछ नहीं किया मा तुम तुम यह सब चीज कर तुमैं शांती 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 कल मैं बंबई जा रहा हूँ पलने के लिए संय, तब तो बड़ा मज़ा रहेगा न, लेकिन माहिन नहीं जाना जाता हूं अरुन, संय, बंबए बहुत बड़ा शहर है, वह उचू उच उच की मकान है, चौरी चौरी सरके है और जानते है अरून, वहां के लड़कियों इतने उची उची एड़ी के जुद्दे पहन कर खाइट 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 करके चलती है और अरून, वहां के गारियों को बैल नहीं खीचा करते, चारर से मोटर निकल जाती है और रात के वखत एक बटन दबाने से हर जगार दिन हो जाता है तू बंबई गई है क्या जानती? यह बात है, जो मैंने जोकिशर काका से सुनी थी बंबई जाना चाहती है? क्यो? बाबा कहते हैं, कि लड़कियां परदेश नहीं जाया करता है जोट कहते हैं तरे बाबा लड़कियां ही तो परदेश जाया करती है और जब बोट परदेश नहीं तो कभी लटके नहीं आती मगर जब लड़की परदेश जाते हैं तो फिर से लटके आती तो लटकर आओ के ना? ज़रूर आऊंगा शानती? कितना अच्छा होता, तो भी मेरे साथ चलती किसलिए? अपनी आखों से बंबी देख लेती तो क्या हुआ तुम्हारे आखों से देख लूगी मेरी आखों से शांती तीन मेहे तक मिलना जुलना बंद रहेगा अचारून, अपने जाते हैं शांती शांती, शांती, ठीह हर, शांती शांती, शांती शांती, कहीं चोट तुनी लिग, शांती शांती, यह क्या पागल बन? पागिलपन के साथ तुम बहुबे जा रहे हो न मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ शंती सुखी रहो बीटा, और लिखे अच्छी तरह करना और देख, सुखात का देहन रखना अरो, आज से तेरे जीवन का सफर शूरू होता है और यह सफर उस दिन खतम होगा, जब मैं तुझे पढ़ने के लिए विलाइद पेजूँगा हवाय जहास बस, मेरा सपना सच करना लोग दिन के उजाले में कालक चूना मलते हैं, राजा रानी बनते हैं, न जाने कितने ढोंग रचाते हैं चंदन के इतनी पीता हूं के सांस ले सकूँगा अरे भाय तुम सांस लेने की बात कर रहे हो, यहां सांस बंद हुआ जा रहा है अब बारू बारू क्या इस दुनिया में सभी लोग सभी कुछ कर सकते हैं अले डिकड़ा, शू माते डिलिफ कुमार ने एक्टिंग करें, जड़ा आयना मा ठोपड़ा तो जो ठोपड़ा, बिलकुल बंदर जो इस बड़ी दिलिफ जई साबाल रखने से बड़ी दिलिफ कुमार नहीं बनता, बड़ी पहलाज कड़ी करो फिर दिलिफ बनो समझा, स्टड़ी करने के लिए मेरा जनम नहीं हुआ समझे तो पठ्या, बरजिश करो, सेख बनाओ सेख भायो, मुझे इसके बाप से मिलना पड़ेगा, क्यों? ये पूछने के लिए के तेरा जनम कित लिए हुआ हमोश, मैं हसने की बात नहीं, सोचने की बात है ये अपना पागल दोस्त, स्टूडियो के बजाए, कई पागल खाने नहीं चले जाए अरे तुभी ठीक बने चे बिलाजदा, ये अबर सोचा पागल खनाए चले जाए चांदू, जोग घुराएगा और भुरू नाचाएगा तो थोड़ाई आटिस बनेगा आटिस बनने का लिए तो बहुत तपश्चा करना पड़ता है बुझेची भी लगता, बुझेची बुझेची, खूब बुझेची अरा शूब बुझेची बुझेची करोच, तमे तो कुछ पन नटी समझता खाली पुकट का बंगॉली बहुन मस्का मारेच ये पक्सिबा, डईना कास, बैस पागला फोईना कास बड़ा आया है, बंदगान, दोस्तो, मित्रो, तथा फ्रेंट्स नया स्टुडेन, कोले बै, कोले बै विलाज बाबु, कुमार साथ के छोटे भाई कुमार का छोटा भाई, धनियो बगवान धनियो फुदी मेरी इच्छा पूरी के, तुम्हारे का छोटा भाई आ के ओ वड़ी क्या बात है, बहुत खुशाल दिखाई देता है बड़े भाई और छोटे भाई, दोनों का क्लास प्रेंट बनू, यही मेरी इच्छा थी आओ तोस्त, आओ, आओ, welcome, welcome to our hostel, welcome आप कुमार भाईया के साथ पढ़ते थे? हाँ, कुमार भाईया के साथ पढ़ता था, अब तुम्हारे साथ पढ़ूँगा इसमें हसने की क्या बात है, दोस्ती निवाना कोई मामूली बात नहीं है तुम्हारे साथ तो क्या बिया, मैं तो तुम्हारे छोटे भाई के साथ भी इशी कॉलेज में पढ़ूँगा जी, महीं सबसे छोटा हम, अफ्सोस, लेकिन इसमें तुम्हारा क्या दोस्त, हाँस नहीं क्या बात है, कोई नहीं हाँसा इन से मिलो, विरन भटाचारिया है नो, शकर दादा दादा, होई गेचे, होई गेचे Mr.Peston जी बातली वाले से विज़ी जाहएब जी, कुमार साथ बहुत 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 यह हमारे शिवदसानी साहब है बड़ी साही, वेलकम तुद था होस्टिल, और हमारे होस्टिल के पहलवान सिंह, की हाले सोडियों, चेंगा है, चेंगा हाल चेंगा, बब चेंगा, अब मैं आपको इस होस्टिल के काटूल से मिलाता हूँ, जॉनी, जॉनी साथ से मिलिये, नो, मुझे डी कुमार कैसे, अले पैच्छाने तो है ये, तेरी नजरों का खुसूर, ये मेरा दीवाला पन है, या मुहबत का स्थिल, ये देखो मा, आज शाम की डाख में अरुन की चिठी आई है, क्या चिठी आई है, पार पार क्या लिखा है, लेकिन मा, तुम्हारे सुकूत है कुछ सथिरा, क्यों क्या लिखा है, शेयर में बिल्कुल चीना ही लगता, तुम्हों की याद ब्राबर आती है, लेकिन तु नहीं बता है, उसका सौइत कैसा है उसका स्वास बिल्कुल ठीक है, मा, तुम चिंटा मत करो, मैं का चिंटा कर रही हूँ अरे, तुछ से किस ने बात की, मैं तो मां से बात कर रहा था नहीं, भीया, वो तो मैं देखा भीता, अब उनके जाने के बात से बिचारी कितनी बदली हा मा, जिससे परीट होगा, उससे बिचार कर ऐसा ही होता है इस दुनिया में सब चोर चोर, कोई मुर्गी चोर, कोई पैसा चोर अरे, कोई मोटा चोर, कोई छोटा चोर मैंने चोरी नहीं की, हम तुमरा गार्चे जूट बोसकता, लेकिन हम तुमसे जूट नहीं बोसकता, मिसिस डी सा सब कुछ सीखा हमने नसीखी होशी आरी सच है दुनियावालो के हम है अनारी जोनने यो दिनो कैना बेशुरो गाइचीज बाबा पॉर सुनों कुट्टी दिना वड़ी तुम ठीक बोलता है वड़ी हम अपने मा को खत लिखता था वड़ी बाप को लिख डाला वड़ी किराज अच्छा जो मो लख लानत मी लॉड यह आपकी माड़न सुसाइटी की इंदर तस्फीर जो अपने कलाकार को अड़ी के नाम से पुकारती है छी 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 एक स्क्वेर पास्क बी स्क्वेर एच्छली मिस्टेक आवी गे मिस्टर अरून ओ मिस्टर अरून ऊपर क्या देखता है कि गर्डन बर्डन में लाचक तो नटी आवी गे ये बाटली वाले ये ऊपर देख नहीं रहा है सोच रहा है भाई साब मैं ये पूछ सकता हूँ कि आप किसके बारे में सोच रहे है Manny order Money order Manny order किदर sign करना है Money के लिए आपका नहीं, आरून कुमार का आरून कुमार और हम हम दोनों एक पंची डालके तो मजर, sign आरून कुमार का चाहिए अ तो वो भी आजाता है आरून कुमार लो आरून कुमार आगया आरून, तुम sign करो और मैं पैसे गिन लेता हूँ लाव के लाव का नहीं एक आप था अरे तुम कैसा आदमी है पैसा एक ऐसी चीज है कि आदमी देखते हैं उसके मुं में पानी आता है गिन लीजे साथ ने मैं गिन लूँगा अरुन भीया यह पैसे में अपने सूटकेस में लख लेता हूँ तुम खर्चा कर दोगे हाँ यह पैसे बड़ी सूटकेस में चोड़ी हो जाएंगा नी हम जेब में रखता ही नी अब पाकेट में सब फिट पाकेट हो जाएंगा उटो सच्चा खजान चीछा अब बाव अर्टी की ओ यह बाव तेरा मेरा तेरा मेरा वह भाव वह भाव वह भाव हम खरकेट निकल जाब बैठीए रोने की बात नहीं यहां का जीवन ही ऐसा है मांगने से मिलता नहीं छिनना पड़ता है यह लो यह मुझसर नहीं हो मैं यही सोच रहा हूँ, यहां आने के बाद अपने उपर से मेरा विश्वास हट रहा है चलेगा, चलेगा, क्या चलेगा सुनो, अपने पे विश्वास नहीं, तो दूसरे पे विश्वास करो अकल से काम नहीं चलता, तो नकल से काम लो नकल? हाँ, मेरे साथ शुरू शुरू में इन लोगों ने यही बरताओ किया था ये लोग पहले तुमको भी बुद्दू बनाते थे, हैं ये लोग मुझे क्या बुद्दू बनाएंगे अरे बुद्दू तो उपर वाले ने बनाके निचे भेज दिया खेट छोड़ो इन बातो, आज शाम को तुम मेरे साथ घूमने चलना कहां ए बंबल का शेहर देखेंगे आरे तुम्हे ऐसी जगे बताऊंगा ताजमाल होटल बाहर से देखेंगे, म्यूजियम अंदर जाके देखेंगे उसके बाद तुम्हे चोपाटी ले जाओंगा, महां चार्ट खाएंगे मेरे मुझ में पानी आता है, यार इसी मज़ेदार चार्ट बनते हैं वहां और पैसे भी बहुत कम, एक एक आने में है हाँ हाँ, कैसे राजा, ओके, वू हूँ चलो ने यार, घबराते क्यों होँ हम लोग हमेशा इस होटल में आकर ये दोस्ते आरे वहाँ वहाँ कैसे आरे वहाँ वहाँ, वहाँ वहाँ कुछ खाना मंगा भी लेना, तो बरतन साफ करते करते उमर चले जाएगी पिल चुकाने के लिए हाँ, पारी हे, मैनिजर को हमाया सलम बोलो रोसाब आ गया, चीरी हो वाली से ही चीरी हो मैडम, मैडम एक टीनर का बंदोश हो गया हालो, करपना देवी डी मांसर कुछ गया हाली मैं हे, हालो घुट रहे करद वाल तरह बख भरी गया लाओ फेर्ट इस पीर फाटिक कर थे लिए वाइड है बिखोच कर भूछ को चाहिए ने वस्फी सेक्ष ज़रा गुहाना है अच्छाए लेडिस और जेटलमन इस साल के फैंसी डेस बॉल में अगर फाड़े अरून कुमार को इनवाइट किया जाए अगर ये भाई साब को एक लोटा और कंबल जिसे इनके बाप दादा ने गाउं से लेकर शहर में आये थे मिरे खालते इनको एक मेडल विल जागा गोड़ का जाले आ, जाले आ, जाले आ, जाले आ Ladies and gentlemen, your attention please आज हम आपके सामने बड़े फख से दो बहतरीन डांसर पेश कर रहे हैं मिस सुरेखा पंडित और मिस लक्षमी चाया एक लड़की तो क्या, मेरे जैसी तो क्या, राग रंग और बहार मांगती है एक लड़की तो क्या, मेरे जैसी तो क्या, बेगारज किसी का प्यार मांगती है एक लड़की तो क्या मेरे जैसी तो क्या रग रंग और बहार मांगती एक लड़की मेरे जैसी तो क्या पेजार रज किसी का प्यार मांगती है एक लड़की क्यों न मक्तसर सी जिंदगी का वमने चोड़ ले ये कुजूल की हिदे मुस्कुरा के तोड़ दे क्यों न मक्तसर सी जिंदगी का वमने चोड़ ले ये कुजूल की हिदे मुस्कुरा के तोड़ दे एक लड़की तो क्या मेरे जलसी तो क्या खुस्त इशक और खाहार मांगती है एक लड़की मेरे जैसी तो क्या बेगार रज किसी का प्यार मांगती है एक लड़की बड़ी हसी परेब है वो एश जिसका नाम है नचू किसे नपी इसे के जहर का ये जाम है एक लड़की मेरे जैसी जिन्देगी में बस करार मांगेती है एक लड़की मेरे जैसी बेगरज किसी का प्यार मांगेती हो एक लड़की ये चार दिल की उम्र क्यों न जूँके गुजर ले किसी का हम खरीद के न क्यों इसे सवार ले किसी का हम खरीद के न क्यों इसे सवार ले एक लड़की मेरे जैसी तो क्या ये दुआए बार बार मांगेती है एक लड़की तो क्या मेरे जैसी हो क्या बेगरज किसी का प्यार मांगेती हो एक लड़की तो क्या मेरे जैसी तो क्या राग रंग और बाहर मांगेती हो एक लड़की तो क्या मेरे जैसी वो हो बेगरज किसी का प्यार मांगेती हो एक लड़की जाए वाँ भाई वाँ तुम में तो कमाल कर दिया या तुम वहां से भागे जैसे गदे के सर से सींग अरे वहां लोग हस हस के लोट पोठ हो गए सुन्दरी भी हाँ सही ति ति वहाँ वहाँ उसकी हसी तो बहुत ही तिखी तिखी सुन्दरी को अपने सुन्दरता का इतना धामन है क्यों नहों आकर सुन्दरी जो ठेवी मैं एक दिन यह घमन तोड करी रहा है तुम यार कमाल करते हो यह रोनी सुरत लेकर क्यों बनाता है यार अपने को यह घमन का तो सिर्फ बहाना है बहाना बहाना? हाँ, सुन्दरी की सुन्दरता का जादू तुम पर चल चुका है, कभी नहीं, घबराओ मत, घबराओ मत, सुनो, लोग कहते हैं कि बाहरी सुन्दरता का कोई मोल नहीं, अंदर की सुन्दरता ही असली होती है, लेकिन ये बिलकुल छोट है, बिलकुल छोट, मैं कहता हूँ कि औरतों की निगाह में बैठने के लिए मर्दों को बाहरी दिखावी की ज़रूत पड़ती है मैं नहीं समझा तुम सुन्दरी का घमन तोड़ना चाते हो न तुम ये चाते हो कि सुन्दरी तुम्हें चाने लगे भाई साथ एक मिर्ट में समझा देता हूं काख़ पेंची लुक ये देखिए साथ अभी आप ये हैं और आपको ये बनना पड़ेगा मैं ये हूं और ये बनना पड़ेगा मैंने कोट पहना है पहना है पतलून भी पहनी है मैं सिगरेट भी पहना हूं बड़ी ठाट से मगर ये सब के लिए तो रुपया चाहिए हाँ साथ रुपया तो चाहिए आप रुपय का बंदोबस कीजिये और मैं आपको आगमी बनाने का बंदोबस करता हूँ मुझे को यारो आप परना में नशे में हूँ अब तो मुम्किन है बहक ना सब सो गए कमाले भाई लोग नीम में मारते हैं सोजा राजकुमाजी सोजा लेकिन नरुन तुझे इतने पैसों की क्या जुरत परी है अब मत मैं कैसे समझाओ मा इतने बड़े शेहर में पैसों के बगर गुजारा ही नहीं है वहां अगर अच्छे अच्छे कप्ले नहीं पहनो तो लोग भागासी मजाग करते हैं बुद्धू बनाते हैं और देखो न मा देखो मा कितना दूबला हो गया हूँ उस तिर में तो भरपिट खाना भी नहीं मिलता है और अगया जो कुछ फेचते हैं उससे पुरा नहीं पड़ता है मा लेकिन बेटा कुमा ते इस वक मन दे गाया है मेरे पास भी तो कुछ मा तुथ है मैं अपी आई अच्छे लाजे मा अजब तुमाहर मुससे मिले भी नहीं ठोल गया नाराज हूं उस्ती जानते हूं बंबे जाते वक जब मैंने तुमसे कहा था मैं बहुत खुश हूं वो जूर था और और जाते समय जब तुमाहरी आखे मुझे ठून रही थी मैंने वो भी देखा था पर मिर बहुत नहीं यह सकी क्या बहुत रोकने पर भी आँसो रोकना पाई और अगर फीकी हुई आखे ले तुम्हे भी दादेने आती तो जगासा ही होती और उन तुम नहीं जानते तुम्हरे जाने के पास मैं मैं यह गां कितना सुना लगता था कितने बदल गया हो तुम्हरों मेरे छोटी सी फूल के लिए इतने नारास हो बात भी नहीं करोगे मुझसे शांती तुम्हे काका बुना रहे है जाती लेकिन अरू सुनातम भेया किया मैं तुम्हाई रात देखोगी शांती अरू जरूराना आयो शांती साथ छी और साथ पाँच पाँच और साथ नौ नौ और आये शुटेट पूटेट जेट्रिमेन आये नॉंसन तुम या मैं मालूम होता है कि महबत के पहले मोर्चे पर तुमने पटका घाया है भाई साथ तुमने एक छोटी सी वात की कमी है जर बैचना तो मैं बताता हूँ वो यह मैं किसी को भी अड़वाइस देता हूँ तो यह नारियर और सौ रुपया पहले रख़ा लेता हूँ लेकिन तुम मेरे यार हो इसलिए प्री अड़वाइस मान दो के तुम जिस लड़की को चाते हो उसके घर में चार-पाच आदमी बैठे हैं उसकी तारीफ कर रहे हैं यानि उसको मस्का लगा रहे हैं ऐसे मोचा पर अगर आप कहां पहुंशे तो आप क्या करेंगे मैं क्या करूंग तुम ही बताओ मैं बताओ तो तुमको यह करना पड़ेगा कि चुपचाप एक कुणी में जाकर बैठ जाना होगा उससे यह साबित होगा कि तुम्हें चाह हैं मगर ला परवाई भी है फिर क्या हुआ हसने की बात नहीं है वह यह समझेगी कि तुम्हें चाह हैं मगर परवा नहीं समझा तुम्हें यह भी साबित करना पड़ेगा कि तुम्हें बहादूर हो लेकिन छोटे बच्चे की तिरे बेसहारा हूँ मैं बहादूर हूँ और एक बच्चे की तरह बेसहारा भी वह कैसे मालो कि उसके घर में ऐसी खड़की है में धणाड करना परवा फ्रों मैं दाख्ण के पास अनृट्टर chciaणगा मैं यख़ठ़क्तर के पास चरा जाँगा मैं आपले तो तुम्हें एक बेसहारा बच्चे बच्चे की तरह उसे कहना पड़ेगा क्य Evang पर से फाड़ेगी और फर से तुम्हारे जखमों को पटी बादेगी फिर वो हमेशा के लिए बस तुम्हारी बन जाएगी समझा अरे क्या समझा ये तुम्हें सब रखना पड़ेगा के मैं बहादूर हूँ लेकिन एक बे सहरा बच्चे की तरह बे सहरा हूँ अरॅ करूँ बहादूर हूँ लेकिन एक बच्चे की तरह बे सहरा अरे प्र फिते मारदुर लेकिन एक बच्चे की तरह बेसा रहा रहा अ और दूसरा है न ऐ हा के मुझमे चा है लेकिन परवा नहीं मुझे में चा है लेकिन परवाना है रहे मैं बहादूर हो। लेकिन एक बच्चे की तरए बेगा की तरह रहा ह। जान चाली भाए वह परला क्या था आधू तो वह बच्च और कॉफी है मुझे चाहे मैं बहादूर हो, तो बच्चे की तरह बेगा достаточно मुझमें और और मुझमें कॉफी कॉफी चा मुझमें चा है मगर परवानी मैं बहादूर हूं लेकिन एक बच्चे की तरफ बेसारा ने मुझमें चा है मगर परवानी मैं बहादूर हूं लेकिन एक बच्चे की तरफ बेसारा ने मुझमें चा है मगर परवानी मैं बहादू आप लाईए। जी बैठिये अच्छा यहां और लोग भी तो आते होंगे जी हाँ अगर उस वक्त मैं उस कोने में चुपचा बैठूं तो तो लोग यह समझेंगे कि आप कि मुझमें चाह है मगर परवा नहीं आप में चाह भी है और परवा भी नहीं नहीं, मुझमें चाह है मगर परवा नहीं है इस कमरे में müsste कोई ऐसी खिड्की नहीं है जिसका बल्ला नहीं खुलता हो नहीं को?! वो क्यों होगए ? नहीं है नहीं, तो तो मुश्किल होगी, क्यों, सारा प्रोग्राम पेर होगी, कैसा प्रोगा है, देखिये न, आप न मेरे हाथ में चोट लगेगी, और न आप अपनी कीम्ती सारी का पल्लू फाड़ कर मेरे हाथ में पत्ती बानेगी, ये बात है, अचे ये लिजे, आप इस हार नगाने लोग मुझे देखकर हसते क्यों हैं, आपके भोले पन पर, आपके साथ की पर, लेकिन याकीन माने, मेरी हसी के पिछे है, है, हैरानी है, क्या आप कितने भोले हैं, मैं तुम्हें पहचान लिया है, ये रून, सही पहचाना है उनसे पहचान हुई जाते है उनसे पहचान हुई जाते है रह आप कान हुई जाते है उनसे पहचान हुई जाते है जर की राह का दिवाना है इस तरह मान लूद गाना है आप है या कोई अपसाना है आप है या कोई अपसाना है आप है रान हुई जाते है उनसे पहचान हुई जाते है रह आसान हुई जाते है उनसे पहचान हुई जाते है मेरी रातों की सहर लाया है तेर से लायों मगर लाया है साथ अपने वो नजर लाया है जो मेरी जान हुई जाती है उनसे पहचान हुई जाती है रहासान हुई जाती है उनसे पहचान हुई जाती है मेरी तक्दीर तर जाएगे क्योंकि कस्वीर निकर जाएगे अब ये तनहाए कि धर जाएगे ये तनहाए कि धर जाएगे ये भी हैरान हुई जाती है उनसे पहचान हुई जाती है राह आसकान हुई जाती है उनसे पहचान हुई जाती है तुम मुझे पढ़ना लिखना सिखा दोगे जरूर सिखा दोगे लिखना सिखने में कितने दिन लगेंगे पढ़ना नहीं जाती क्या है नहीं तो पढ़ना बाद में सिख दोगे लिखना अबें सिखा दो ना किसी को चित्थी लिखने है नहीं तो शांती, जूट नहीं बोलते मैं जूट नहीं बोलू निसमातिन भाया तो उन तो जानते ही हो अरुन मुझसे मिले बिना ही चला गया मुझे उससे बहुत सी बाते करनी थी पर एक भी न कर पाई और और सब्रेस के सामने कह भी तो न पाउंगी इसलिए तो चिछी लिखना चाहती हूँ सनतन बिल्या चिछी का जवाब तो मिलेगा न हाँ हाँ क्यों नहीं मगर मगर वो बदल गया है और और वो मुझे भूल गया है नहीं रिपगली वो तुझे कैसे खूल सकता तुही तो उसके प्रेरणा है जाए घर जाए अरूर यह क्या हुलिया बनाव रखा है तुह तो बिल्कुल शाहब बन गए और यह मेंटाब रहां नाम मेंटाब मैं हू यू योगेश्नर यह कौन है रूट आप किसको ढोड़े जय बज रंग बनी तुमने मुझे नहीं परचाना साहब बनती आँखों के परदी पड़ गए शाद ऐसा ही होता है अच्छा तु फिर मैं चलता हूँ राम राम चलो कर दो नहीं घट चलो रूट कौन था है वो जिसे तुमने पहचान कर भी नहीं पहचाना वो मेरे गाउं के जुगेश्वर काका थै तो आज तुम आपने गाउं के एक आदमी को नहीं पहचाना और कल तुम अपने घरवालों को भी फूल जाओगे यही ना तुम्हें अपनाने के लिए मैं सब कुछ भूल सकता हूं कर तुम्हें अपनाने के लिए मैं सब कुछ भूल सकता हूं कर अरू क्या मेरे साथ मेरी जिंदेगी के हर रास को हर दाफ को अपना सकते हूं क्यों नहीं? नहीं हरुण तुम मुझे अपना कर मुझ पर नाज नहीं कर सकोगे क्योंकि तुम नहीं जानते कि मेरी शोहरत के पीछे मेरी गरत की निलामी है और मेरी हर मुस्कराहत के पीछे मेरे दिल की सौसव आसू है कभी मुस्ते एक छोटी सी भूल हो गई थी और उसके लिए मेरे घर के दर्वाजे हमेशा के लिए बंद हो गए मैं समाज के आखा में के लिए बस करो कल्पना भगवान के लिए बस करो जब समाज के वही लोग जो मुझ पर उनलिया उठा दे वे मेरे रूप के मेरी एक जूटी मुस्कराहाट के मुम्ताज हो गए लेकिन इस दिन्मेगे से मैं बेजार हो गई वरू मैं ठख गई हूँ मैं तुमारा हाट थाम उगए कल्पनाता सोच लो, सोच लो कहीं मुझे अपनाने के लिए तुम आपनों के पराज नहीं करतोगे वादगरो वादगरो सत्त नारायन बंदेहम इतिसकंद पुराने पंचमद्धाय समाथ तह इतने बुखार में तुमें नहीं आना चाहिए था इस घर में तुम सब के चरनों की धूल पड़े और मैंना और भगबान का परसाद भी तो लेना था तेरा बापू नहीं आपटा था अच्छा और मेरा बापू का हिस्सा अच्छा ये ले बापू का हिस्सा मगर देख रास्टे में भुटादा देना क्यों गल्यान गर्वे कल्यान है ना? सबाद क्यों आया कल्यों कुमें हरी का नहावी सत्त है यह लोग पता जुब जुब जियो बेटा और थोड़ा देते तो राज के भोजन पहीं क्यों नहीं बेड भर के खाउद आका जी भर के आशिर्वाद दो, अरुन को मेरे आशिर्वाद से अरुन 네가 कुछ बनेगा बेटा अब तो उसका भगवान है कल्यान करे क्या अरुन करें अभी हाल्यवाय में शहर गया था अरुन से मेरी मुलाकाथ हो गई मुलाकाथ हला! अब उसे फुरसत कहा बेटा उसने तो मुझे पहचाना ही नहीं और उनने अपने जोगेश्टर कागा को पहचाना ही नहीं बला पहचानता कहते बदन में सूट, मुँ में सिग्रे, साथ में नए फैशन की परी, बेटा नए फैशन की परी अब दरनी, जैक बर स LAUND, मळआडा, माहते, सतर निरायन गापर को नहीं होचाना ही जूट है, देवर्च जी बिल्कुल जूट है, मेरा उन ऐसा नहीं कशकता, मेरा उन ऐसा मुए नहीं कशकता, मेरा उन मा ढूर्ण मा अठी कुमार, परिष्पह अब क्रहरत है आजाएगा मा, तुम चिंता ना करो कुमा मा, तुने और उनको चित्ठी तो लिखती है ना हाँ मा, मैंने लिखती है, खुब टाकित करके लिखती है चित्ठी मिलते ही वो फरण चलाएगा, तुम सोचा मा क्या वो मेरे गुनाओं को मा कर सकेगे तुम मेरी मा को नहीं जानती है करदी उसने सिर्फ मा करना ही सिकाए वो मेरी मा है नहीं अर्व, वो हमारी मा है तो चुप पिए हो गई मा, कुछ तो बोल, कुछ तो बोल मा तुम्हें बाकर मैं एतनी खुश हूँ जी चाहता है इस खुशी को साथ लेगर मर जाओ ताकि यह कभी कम ना हो तुम्हे मरनी कुटेगा नहीं मा, मैं तुम्हे नहीं मरने दूगा एक नरी दू तुम मरना ही कूँगा हम एक साथ मर देंगे तू मुझे इस तरह उकला छोड़ कर नहीं जा सकी मा, मुझा औक झोड़ पर मर जा गर अखं़ क्या तेख रहे है मा? मेरी तरफ देख माँ । मा, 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 यही ही हूँ कहा है ao रहा चोड़ागा टूढ़ा । nastyo reduce you? कुछ कामा मिला के? काम हाम क्या मिलता है? अजर ये कोट दो दिन के लिए मिल जाए, सब की छुटी हो जाए जिवाज जिए लो रे? रेरी नाइस, रेरी नाइस, थैंक जिए अब रिनाथ कहा है? लास, वो नाना का परवन आया था चला गिए क्या बात है अब भी नजावा छोड़के दिल भी भरा नहीं, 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 नहीं चला बोड़ दरम ये ची ठीका बाई यहीं कोई पहची देनों रे क्यों, क्या बात है? मेरी मा भद दिमादी क्या बजरन तरह सुचो कुमार जिस अरुन के लिए तुमने इतना कुछ किया उसी ने तुम्हे भुला दिया जै बजरन मा को भी भुला दिया क्या दमादा आया जिस दिये की जोटी से खर उजाला होने वाला का उसी दिये ने घर को फूप डाला अच्छो कुमार तुमार अब चलू कुमार, मुझे अपना ही आगमी समझना मुझे तुम्हारा कभी कोई बुरा नहीं होगा कभी बुरा नहीं होगा मा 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 का और आगमी मा याद आई अरून तुम मुझे भूल जाता है इस गाव को भूल जाता है मैं नहीं एकमी लगन तुम्हा को भूल गया तुम्हार टेरे लिए पेट पर खाना नहीं घाना आट सू बहा बहा कर जिसके आख के नें बुद गई तेरा ही नाम देते ले तो इस बचारी ने दम तो दिया नहीं यरून नहीं, मैं ते जिप खमाने ही करूंगा तब ही खमाने ही करूंगा खबरदाफ जी इस तक भी ख़िया रहा माँ जी मैं देख्या किया माँ मुझे माफ कर दे न मा, मुझे माफ कर दे न मा मैं अपने आप को समय लें सेखा मेरे अच्छा पहिर्या, मेरे एक बात का जवाब दे सच-सच बता ना, और उस सच़ई के खातिर मैं बाभाई होके तेरे पाउ पकड़के माह माँगा और उसके बाद, चितना मर्से तु मुझे मार दे तु मेरे मुझे भी खुन बाह बिला, सच बता क्या बात है यह जोकेश्व गागा ने, तेरे बारे में बहुत कुछ बता है बोलिए सब सच नहीं है, मा की तस्विछ, कि सामने बोलिए सच नहीं है सच नहीं है न मैं जानता था, यह सब जूट है सब जूट है अरुन, देख तुझा ठैला मैं भी आ रहांती को आ गया अरुन आ गया भी जोकेश्व गागा ने उसके बारे में जो कुछ कह था सब जूट है सब जूट है अरुन, तुम चार दिन पहले क्यों नहीं आए अरुन, तुम चार दिन पहले क्यों नहीं आए मा बहुत है बिमार हैं किया तैजी ने तुम को बहुत याद किया जब भी हो जाता बस एक ही बात अरुन कहा है मेरा अरुन कहा है ऐसे मालूम होता था जैसे जैसे उनके प्राइंट तुम में अट गया हूँ अरुन अरुन सच पूछो तो जोगेश काका नहीं जोट कहकर उनकी जान दे ली बड़ी भाईया उसे लाने गई है अरुन अरुन जब हो आएगा तुम उसे कभी माफ मत करना कभी माफ मत करना संती मुझे बहुत भुख लगी है कुछ खिला सकती है अरुन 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 को आ है ठोड़ने बटा अरुन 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 मेरे आले की सवत पाकर शाज में वापस चिरा गया होगा कभी नहीं अरुन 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 कि मैं अपना वचन पूरा कैसे करूँ करूँ जोड़े यह मिठाय तो उसके लिए लाई है ना अगर वो चला गया छोड की तरफ हाग क्या मेरे मुझ में कॉलग लग आख चला गया मेरे मुझ में कॉलग लग आख चला गया देख शांती उसका नाम मेरे सामने लिए मैंने जाना चाज़ा वो कहा है किस तरा है, क्या कहा है वो जिन्दा है यह तु रो रही है रो रही है न? मैं भहुत रो हॉँ याद रख तो भी मेरी तरफ बख बाएग, सुन मैं उसे उसे माप नहीं करूँ कभी माप नहीं करूँगा आज से उसको एक धेला भी नहीं बेचूँगा एक कोड़ी आहीं बेचूँगा एक सब्सक्राइब नहीं तेरा आला भी धोका था तेरा आला भी धोका था तेरा जाना भी धोका है मेरा दिल तो ना मानेगा जो इन आँखों में देखा है तेरा आला भी धोका था तुझे पाकर हर कशय की तमन्ना छोड़ बैठे थे हमें अब ये न समझाना मुहबत एक तमाशा है मुहबत एक तमाशा है जो इन आँखों में देखा है तेरा आला भी धोका था तेरा जाना भी धोका है मेरा दिल तो ना मानेगा जो इन आँखों में देखा है तेरा आला भी धोका था जो दिल मेरा नहीं बचला नजर तेरे भी क्यों बदले मगर दुनिया तो कहती है यहां ऐसा भी होता है जो इन आँखों में देखा है तेरा आना भी धोका था तेरा जाना भी धोका है मेरा दिल तो न मानेगा जो इन आँखों में देखा है तेरा आना भी धोका था कहाँ है वो? वो चला गया अब देखना वो कभी नहीं आएगा कभी नहीं आएगा क्यों? बड़े भी या उससे बहुत नाराज है वो उसका नाम भी सुना नहीं चाते और कहते हैं कि उससे अब वो पैसे भी नहीं भेजेंगे अब तुम ही बताओ सुनातन भी या इसने बड़े सहर में पैसे के बिना कोई कैसे रह सकता है पगली कहीं भला कुमार कभी ऐसा कर सकता है वो तो गुर्से में कह गया होगा सुनातन भीया तुम मेरा एक काम कर दोगे यह रुपे अरुम को पेश देना मगर यह मत लिखना यह रुपे मैंने दिये हैं फिर क्या लिखो लिखना चाची के रुपे मेरे पास थे उसी मेंसे दिये हूँ ऐसा क्यों इसलिए कि अगर उससे मालुम होगा कि यह रुपे मैंने दिये तो वो मुझसे नारास होज़ेगा और फिर कभी बात नहीं करेगा सुनातर भया क्या उससे कोई वापस नहीं ला सकता क्यों नहीं वो देश वो अपने भक्तों को कभी निराश नहीं करते प्रभू मुझ में भक्ती है या नहीं मैं नहीं जानती पर तुझे मेरी लाज रखने पड़ेगी प्रभू मेरे अरुन को लोटाते मेरे अरुन को लोटाते प्रभू अरुन भाईया घम को भूलने की कोशिश करो माबाप हमेशा साथ नहीं देते मेरी तरफ देखो मेरे पैदा होते मेरी मा मर गई बस मैं उसी वक्त रोया उस वक्त तुम वाख़ा ही समझदार थे तग इसमें क्यों टोकता है उसके बाद मेरे बाप ने तीन शादियां की फिर वो मेरी तीनो माएं मर गई अगर मैं उनके लिए रोता तो मेरी आँखों में सनुंदर की जुरूत पड़ती इसमें हसने की कोई बात नहीं यहां कौन हस रहा है स्षगों मेरे लिए घर का दरवाजा भी बंद हो गया बिला सएए अरे अरुन भाया तुम बड़े नसीर वाल वो कि तुम्हारी लिए अरे भाल सब मेरे लिए दरवाजा थे खिडकियां भी बंद हो गयी धरह चोड़ो ओ तुम्हारे गसे पाशाइए न थोड़े तो आएंगे ना, कुछ ने, तो मुसीबत हो गई, अरुन भाईया, मेरी तरफ देखो, जैसे जैसे मेरे नाना के पैसे आने में कमी हो गई, उसी तरह मेरी ये लंबी पाटलून आहसे आहसे शौट बैंड बन गई, थोड़े दिनने वो भी नहीं रहेगी, तु जा आने वाले को जाना, आने वाले को आना होगा, आने वाले को आना होगा, आओ प्यारे, आओ प्यारे, मेरी चिछी है, मनियरर किसका है? अरुन कुमार का, कमाल है, तुम्हारे घर का दर्मादा बंद होने के बाद भी तुम्हें मनियरर आता है, ये अपनी बात समझ में निय ते विए बहुत अच्छे है मालकीन परान बगो आया है उनको जाने के लिए कह दो बहुत अच्छे आज तो मिलना ही होगा क्यों जाने मल अब मेल मलाप में बेटराज आप फिर क्यों आया है बहुत अच्छे कह तो दिया के मिलने के लिए मगर तुम कितनी बदल गई हूँ वक्त और सोवत दोनों इंसान को बदल देते हैं सोवत तो हमारी भी बुरी नहीं थी बुरी थी तब भी तो आपसे मिलने में इत्राज है तो मतलब यह है कि हम बुरे थे और कोई भला मिल गया है जी हाँ बहुत अच्छे बहुत अच्छे लेकिन बात बरसल यह है जाने मन कि इस रंग बदलती हुई दुनिया में हमने बहुत कुछ देखा है अगर खुदा की कैसन तुमसा नहीं देखा जी हाँ अब आपको वाकी पता चल जाएगा कि मुझसा नहीं देखा बहुत अच्छे लेकिन जाने मन बेवकुफ दोस्ट से अतलमन दुश्मन अच्छा खर चोओ इस बात हाँ तो ये बताओ Improve themselves कि अरुन कुमर कब तश्रीक लाने वाले है क्या उन्हें ये मालुम है कि कभी हमारे तुम्हारे कासी गहरे तालुक अतर थे उन्हें ये भी मालुम है कि मैं एक अचिछान चीर के लिड़की हूँ एक दिन आपसे शादी करने का सपना भी देखा था और आपने मुझे धोका दिया क्योंके मैंने आप पर भरोसा किया था प्रान बाबू, आपने एक खेल खेला था जिसे मैं आपनी इस दिन में की समझी थे और यही मेरी भूल थी जिसकी सजा मैं आस्तर भुगत रही हूँ मेरे पास, मेरे पास सब कुछ है पैसा, शुहरत, तारिफ करने बले लोग मगर मन की शांती में मिल जाएगी, मिल जाएगी लेकिन जाने मन दिहाते हरूम की आखों में नहीं बलके शहरी प्रान की बाहों में प्रान बाबा, मैंने फैसला कर लिया है कि मैं आपके हाथों का खिलोना नहीं बलके किसी की जिन्दगी पन कर चींगी बहुत अच्छी, जिन्दगी की राउनक बन सकती हो, जिन्दगी नहीं आप इसे बत लिया से चले जाएए जाता हूँ लेकिन जाने से पहले, सुलजी हुई का और सुलजा जाजाना चाता हूँ जानती हूं जब चांद ग्रहन होता है तो दुनिया चांद को नहीं ग्रहन को देखती है ग्रहन की बाते करती है इसी तरह इंसान की जिंदगी में जब एक बार बदनामी का दाग लग जाता है तो लोग डाग को देखते हैं, डाग की बाते करते हैं, इंसान की नहीं करते हैं नाचीज की बातों पर घौर जरूर फर्माईएगा, आदावर्द है बहुत अच्छे हैं, तुम्हें अरुन कुमार रोबर खुरदार? जी मैंने आप पैसान जाओगे, पैचान जाओगे, मुझे प्रांग कहते हैं, कल्पना का प्रांग, जी वैसे तुम्हें बहुत मामूली सा आदनी हूँ, लेकिन वो जो बालकनी, जहां खड़े होकर तुम मुझे काफी गहरे तालुक आते हैं, आकसार की बातों का बुरा नहीं मानियेगा, आला बज़ते हैं, अरुन, तुम कहाँ चले गये थे? काँ? काँ? माता जी में क्या कहा, क्या उन्हें? उनकी आत्मा को शांती मिले कल्पना, मरते दम तक वो मेरा इंतजार करती रही, क्या? और तुम्हे कोई खाबर तक में मिली? नहीं, तार आकर होस्टल में पढ़ा रहा, और मैं, और और तुम मेरे पास थे, यही ना? कल्पना, आज मैं सब कुछ छोड़कर तुम्हारे तुम्हें सब कुछ चोड़ने की जरुर तुम वापस चल जाओ, यह क्या तहरी हो कल्पना? मैं ठीक कहरी हूँ, आज तुम मेरी वज़े से अपनी देवी जैसे मा को आखरी वक्त मिलना सके, कल्प तुम्हें अपने बड़े भाई से दूरहजना पड़ेगा, और हो सकता है, एक दिन समाज भी तुम्हें नफरत की निगार से देखने लगे, सिर्फ मेरे लिए, नहीं अरू, तुम वापस चले जाओ, अपनी भलाई के लिए वापस चले जाओ, क्या तुम मेरी भलाई के लिए सब कुछ कह रही हूँ? हाँ, और यह प्रांक साहब कौन है? अभी तक सोच रही थी तुम्हें त्याग हो या तेरी जिन्दगी के हर पहलू को जानते हो, फिर भी पूछ रही हो, अरू, सोचा था तुम्हें लेकर जो संसार बसाओंगी, उसमें चैन होगा, मंता होगी, विश्वास रहेगा, मगर संदे ने, लेकिन यह मेरी भूलती, तुम्हारा मन कितना ओच्छा है, जाओ, और फिर कभी मता ना, जिलास, अब क्या यार, क्या विश्वा सकते है और दे धुखा दे सकती है, आह, दे सकती है, पाठावा, तुम कलपना के बाद भी का रहा हो, तो डेफिनिटिल दे सकती है, देते आई है, और डेती रहे भी, हस्ने की बात नहीं है मेरे दोगे, उसने पराण को दोका दिया तो तुम ने उसे पाया अब तुम उसे छोड़ो कल और को उसे पायागा आँ मेरे दोस्त हम दोनों गले में हार दाल कर राज भरोये और सुबार शहर में ढ़ना अपीडे और धूने कि उसे किस-किस ने खो कर पाया और किस ने पापा कर खोया नहीं मैं उसने खो सकता मैं उसे बिछड़ कर दोहिसों का जोड़ा बिछड़ गयो रे गजब भयो रामा जुलम भयो रे अज़़ा को ने को ने है को ने है बिलास मार आओ या अरे ये क्या हुलिया वाला रखा रहा है अरून आओ अरून अरून ठेक है या ठीक है विलास तुम जुरूर मुझे कुछ च्पा रहा हूँ बदाओ बदाओ अरून का रहा है बोटे क्यों नहीं गुम्बार अरून के बारे में मैं जो कुछ कमूँगा तुमें उर सुनकर दुख होगा दुख, यहाँ आने के बादर उनने आज तक जो कुछ भी किया, उसा में दुख के सिवा और कुछ नहीं मिला, उसके जिंदे के सुधाने के लिए मैं आज सब कुछ करने के लिए तेयार हूं, विलास, बोल वो कहा दे, बोल, मैं हाथ जोड़ता हूं, विलास, कुमार, मुझ यहाँ का यह नाचीस तौफा, बोल, मैं तो भूली गया, तुम तो दुलन बनने के खुआब देख रही हो, देखो देखो, जरूर देखो, लेकिन जाने मन, हसीन खुआब अकसर पूरे नहीं हुआ कर दो, और अगत यह ऐसा हुआ, तो दिल ठाम कर बैखने की बजाए, य यही चीज तुमारा चाहते है, बहुत बहुत शुक्रिया, अब मेरे जिन्दी के खुआप पूरा हुआएगा, कैसा खुआप, यही के मेरे हाथ में रिवल्वर होगा, और आप, मैं सामने खढ़ा होगा, लेकन जाने मन, यह असी खुआप भी आपका पूरा नहीं होगा, पसंदाई योड़ी, जरा संभाल कर रखना, भरा हुआएगा, बहुत अच्छी, आबे मर्दे बर खुर्दाब, तो, कल्पना, प्रान बाबू, मेरा अच्छ, उदी निकाल लीजिया, यह, अच्छा तो अभी जाज़त, फिर कब आईएगा, अब तो आना जाना रहे गए कल्पना, तुम्हारे लिए मैंने सब कुछ कुछ कुर्बान कर लिया, आज तुम ही धोका दे रही हो? क्या, तुम एक लाग रुपय के चेक दे सकता हूht? तु इतनी नीच हो, इतनी कमिनी हो, मैको भी सोच कि नहीं सकता था मार, मैं नीच हूँ, मैं कमीनी हूँ, सारी दुनिया मुझे यही कह कर पुकारती है मैं बहुत मीच हूँ, मैं बहुत कमीनी हूँ, बहुत मीच हूँ बहुत अच्छे, चेक लेकर तुमने मुझे दोगा दिया, चेक दिखा कर तुमने अरून को दोगा दिया चेक फार कर तुमने अपने आपको दोका दिया और अब आंसू बहा कर सारे समाज को दोका देना चाहती हूँ कौन से समाज परान बबा जिसके ठेकेदार आप जैसे लोग है मगर याद रखिये जिस समाज में आपकी इज़त है उसके समने मैं आपके सारे गुणाओं के परदा फाश कर दूए बहुत अच्छे लेकिन किस मुसे कहोगी ये कहकर के तुम मेरी जरखरीद आपके सिवार कुछ भी नहीं दी बहुत अच्छे, कलाई में मोच तो नहीं आ लगी लेकन ये तमाचा तुम्हें बहुत महिंगा पड़ेगा जाने हो कलकर, मुझे माख कर दो कलकर नहीं शिशाए बद तूट जाता है औरम, तुम चूड नहीं सकता तुम चले जाओ रहु, मुझे आकला छोड़ दो, मुझे आकला छोड़ दो कलपना, कलपना तुम्हेरे दामन के सिवा मेरा कोई साही नहीं शावभाण, शावभाण वो राशन क्या खानदान का नाव भाईया, भाईया, कौन है तुम्हेरा भाईया, जिरा भाईया मर चुका अगर तुम अपने बाप के नशे में मुझे जान से भी माट ठालता तो मैं उफ नहीं करता लेकर खानदान के नाम पर कालिक पोतने का तुझे कौन साही दिगा था तुम, तुम समझे कुछ नहीं कहना ये तुम आपने भगवान से पूछँगा के जिस औरत का मैंने कुछ लेई बिगदा उसने मेरे घर में आग क्यों नगई क्यों मेरे घर में आग लगाई और वाने शमा पर जल जाते हैं तो वा स्थ शमा को क्यों दोस्ते ते कलपना मैं क्या कहना चाहते हूँ मैं कहना चाहता हूँ कि तुम्हे छोड़कर मैं मैं वो सब कुछ नहीं सुनना चाहते हूँ आज तो तुम्हे सुनना ही पड़ेगा कलपना तुम जा सकते हैं अरू कलपना रिवल्वा रदो अरू भरा हुआ है जानता हूँ अरून आज परवाने के साथ शमा को भी जल कर राखोना पड़ीगा परवाने जलते ही रहें लेगिन शमा का कुछ नहीं है यह बात है क्या दिवल्गा रखता है रख दो अरून क्ये तुम्हें यह क्या अरून बहुते हाँ मैंने कोट कोज़ेगे अरून यिद मैं क्या क्या इहाँ चलो, चलो मेंजा वया, चलो मुझा करें अब तुझा करें आउंगा, देख ले आयाए हूँ, यह मत पूस रहा, यह कहा था, कैसे था, और कैसे ले आयाए हूँ, बस ले आया रहा हूँ, अब तुझा ही समाँ, उससे नहीं समाँ लगाए, बस चुप रहे, देख शंदे, अगर तुझा बांते रख सकीगा, तो कितने दिन हो चुके, अभी तक आप खुने का पता तक नहीं लगा सके, जी, हम लों की पूरी कोशिस चल रही है, कोशिस चल रही है, कम से कम, इतना तो पता लगाई है, कि कल्पना दवी के पास कौन-कौन से लोग जाया करते थी, यह सर, भाईया, इस तरह बंकर के कहां च बेखा मुझे छोड़ दो, गरिफतार हो दो भीया, गरिफतार? हाँ, गरिफतारी का यह इंतिसाम क्या क्या है, चल, आज मैं खुद अपने हातों से तुझे गरिफतार कराऊँगा, रखावर तरह नहीं डालेगा तरह, कभी नहीं भाईया वादा, वादा भीया, चलो भीया यह शहना ही कहां बज रही है भीया किसी के अग्मान पूरे फुई होगे, किसी के सब में सच होए का समया रखोगा चलो, चलो राखाव, काथी, आप में गाए पावजी की अमानत तुम्हें सौपराओ, किसका ख्याल लगए रे वादा तुम्हें तुम्हें तैंग में अरूळी जरक के का अज से यह अरून और शांती की देखवाद़ तो तुम्हें करवदिते है आज तो कदेख़गा, मगर बड़े भाई का रहा जिए आक तुम्हें सब तैयारी करना आप मुझे भी तैयारी करने हैं, अब क्या हुआ, का कि इसे ले जा, लेकिन वह निकला जा रहा है वरून, का का, आओ रून, आओ जा आप ही मिस्टर कुमार है? जी हाँ आपके चिठ्टे मिली, तैयार है? हाँ आप मुझे दो मिनित की महुलत दे सकते हैं जरूर, जरूर शुक्रिया दुनिया में आया है तू, तू में खिलाए जा आंसो किसी के लेके, खुशिया लिटाए जा दुनिया में आया है तू पूलों में आज होता तेरा भी आशिया अब तेरी आर्जू तू बन गई दास्ता, बन गई दास्ता बुज गई शूमा तेरी किसी की जलाए जा आंसो किसी के लेके, खुशिया लिटाए जा दुनिया में आया है तू पूल खिलाए जाओ आंसो किसी के लेके, खुशिया लिटाए जाओ दुनिया में आया है तू अब आ रहे हैं आप, जानते हैं कितना बज़े हैं? ठीक, छे बज़कर पंदरा मैंने सारे रहते गए आंने किसी में जाने का प्रोग्रम आप दिल्कुल ही भूल गए ओ, ओ, आंसो सारी प्रफाद खल्पना मारर के इस मेरे सुपूर कर दिया गया इसलिए तो इसनी देर हो गई तो क्या पकड़ा गया खुनी? यही तो इसी केस की अजीब बात है खुनी ने खुद अपने आपको कानून के हवाले कर लिया उसने अपने भाई को बचाने के लिए कल्पना कमार्डर किया तब तो काफियो उशर मालूम होता है ऐसे दलीले देकर वो कानून के नजरों में अपने लिए हमदर्दी पैदा करना चाहता है उसका बयान सच भी तो हो सकता है सच हूया जूद ऐसे आदमे को तो सक से सक सदा मिलनी चाहिए जो कानून अपने हाथ में लेने की कोशिश करे लेकिन हूआ आदमे ऐसा तो नहीं हो सकता वो एक अच्छा थासा प्रा लिखना जवाने ये देखो उसकी तरफित जैसे किसी के सुरत पर ये तो लिखा होता है जैसे देखो ना ने ने उनने गलाट काता भगवान जिसे ऐसे सुरत थे उसकी शिरत कभी नहीं बिखारता कभी नहीं बिखारता लेकिन प्रफार क्यों आतनी निर्दूश है दिल क्यवाई एक अचिदिंधी के लिए हचिन बिल लेकिन जैसे भी हो आप उसे बचा लीजी मेरी समझ भी नहीं आता एक गहर आदमी के लिए तुम इसी परिशन क्यों हो वो गहर है अंजान है मगर एक इंसान है और एक इंसान इस किनाते में आपसे बिंटी करते हो जीस तरह भी हो आपसे बचा नहीं पड़ेगा बहुत अच्छे बात आपकी जोरदार तक्रीर की दात देता हूं और हाथ तोर पर एक अंजान आपनी की जान बचाने के लिए जो पैरवी आपनी की है वो बेमिसाल भाईया कभी कबार भावी की भी राय ले लिया करो इन कानूनी मामलों में अरे अपनी भावी की बात पूछो ही नहीं अभी अभी दो मिनित पहले कह रहे थी ऐसे आदमी को सक सक सदा मिलनी चाहिए और आर आप चान बचाने के लिए कह रही है यही न क्या मुखड़ा है जालिम का चश्म बदूर क्यों भावी भावी मुझे मज़ाद बिलकुल पसले बहुत अच्छे भावी अब तुम्हें बताओ भावी से मज़ाद न करूं तो किस से करूं तो इतने जूते पड़ेंगे तो चलिया पर एक बाल भी नहीं रहेगा क्यों कैसी गई धालिए आज से में हो क्या गया है प्रफा मुझे कुछ भी कुने यह केस मेरा मतलब है तुम्हारे घर का केस कासी पेचीडा मालूम होता है सुलजाने के लिए किसी सबूत और पेरवी की भी ज़रूरत नहीं है खुश रहो रहा है ले वसन हम तो चलते हैं प्रान है इस केस के बारे में तुम्हारी क्या राय है बहुत अच्छे भाईया अर्दकील तुम हो और राय पूछ रहा है इस नाकीस की नहीं कल्पना तुम्हारी सुसाइटी में घूंती फीरती थी मेरे ख्याल में मामला तो बिलकुल साथ है क्यूंके खुनी ने अपने जुन का इकबाल भी कर लिया है मैंने सुना है कि बहुत दिनों से कल्पना एक दिहाती की महबत में सुदबुत खो बैटी शायद इसलिए उसके भाई ने उसका खुन कर दिया आप हरगिस नहीं बहुत अच्छे मेरे मतलब रभादी की ये बात तो तुम जानो भाईया जाने या अदालत जाने मैं तो पर्देशी हूँ यूर अन जेंटलमेन अप दिजुड़ी आज अदालत के सामने जो मकदमा तद्वेश है वो अजीब और गरीब है इसलिए कि खुनीना खुज अपने आपको कानु के हमाले कर दिया और अपने जुग का इकबाद कर लिया मुजदें एक नेव संदान कर शरीप और पड़ल था नौजवान पुलिस को दिये में अपने बयाद के मताविए उसने अपनों भाई को बचाने के लिए महरूमा करपणा का पूर कर दिया उस करपणा जिसके चाल शरंका को इद्वार की क्या जाज़ता योवर आनर एंड जेंट्लमन अब दिजुरी मैं इस मौतराम अदालत से पूछना चाहता हूँ कि अपने भाई की भलाई और बेटरी के लिए या अपने पिता को दिये हुए बचन को पूरा करने के लिए क्या किसी इनसान को यह हथ पूस्ता है कि वो एक मासुन जान को हलाग करते हैं कानून को अपने हाथ में ले ले नहीं हरकितनी पुलिस की रिपोर्ट के मताबिक एकाइट के रंबर की राद को स्वाड़े मुद्रिन कुमान में पूरे होसा हवात में जान बुजगर इराद करते हैं कलपले का कुम करते हैं मेरे बड़े बचाने के लिए इन्होंने मेरा इल्दम अपने रिया इसके बात मत सुनेए यह नादन है अबने बढ़े बड़ायी को बचाने के लिए खुद को कुर्बान करना चाहता है गुने गार मैं हूँ Millionaire कलपना का खून मैंने किया है मैं तो फैसले के लिए 인तार कर रहा हूँ फैसले कीजीए यूरानर Mr. Kumar आप अपने बचाग के लिए खुच पैरवी करना चाहते हैं या किसी वकिल को लाहते हैं या किसी वकिल को मुकरर रवानर यह नहीं यूरानर मैं अपने बचाओं के लिए कोई पैरवी नहीं करना चाहता हूँ Your Honor, मैं इनकी पैरवी करना चाहता हूँ आपको पैरवी करने की अजाज़त दी जाती है Your Honor, मुकदमा काभी सेथी सा नज़र आता है इसलिए मैं इस तर्दी करने के लिए आज़र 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 के लिए मुकदमा पांच गिसंबर के लिए मुल्क मी किया जाता है Yes, Your Honor पती के खिलाफ एक खुनी के बचाओं के लिए वकील मुकरर करता हूँ अपर उसी से जेल में मिलने आना यह नहा है प्रभाद काश, मैं ऐसा नहा हमेशा कर सकूँ क्योंकि मैं जानती हूँ सच्चाई का साथ देना कोई नहान नहीं और सच्चाई तो वह है के खुन मैंने किया नहीं नहीं, यह जूट है कुमार यह जूट है मैं तुम्हारे आत्मा को, तुम्हारे दिल को जानती हूँ अपने आप को सम्हाल प्रभाद जस्पाद के सहलाब में फर्ज का बांद अगर तूट किया तो शादी सुदा और समंदर के तरह होती जिसमें जुआर तो उड़ता लेकिन जो चलगता नहीं भगवान साख़िये मैं निश्पाद मन से तुम्हारे पास आई हूँ और वो यह भी जानता है कि तुम निर्दोशो पुमार तुम निर्दोशो किसी गैर के लिए आसो बहना गैर हाँ आज हम दोनों एक दुसरी के लिए गायर है हमारा कोई समन्या लेकिन कुमार मैं तुम्हें बीती हुए कल का वास्ता देती क्या क्या तुम मुझे भी सच नहीं बताओ गैर सच तो बही चुम आदालत में कह चुका नहीं तुम अपने आर्मानों का खून कर सकते हैं लेकिन किसी का खून करके तुम खुद नहीं खुनी बन सकते हैं तेड़ हो अब तुम जाओ प्रभाद जाते हो लेकिन कुमार मैं तुम्हें इस तरह आत्मत्या नहीं करने दूंगी तुम चाहो तो भी नही करने दोंगि रभाद तुम्हें सरकारी वकील की पतनी हो एक मामूली खुनी को बचाने के लिए वकील मुकरार करना क्या तुम्हारे लिए ठीक है? ने, वकुनी नहीं को सकते ऐसे तो नजाने कितने लोग हैं उनके लिए तुम्हारा दिल गवाही क्यों नहीं देता, क्यों नहीं देता क्योंकि, क्योंकि मैं जानती हूँ, वो देवता है एक जमना था, जब वो इनर सुटी के सबसे काविल स्कुदन थी सब को उनसे बड़ी बड़ी आशायं थी शहर के ग्रैस और नामी घराने की लड़की के साथ, इनकी शादी होने वाले थी लेकिन, लेकिन किसमत पे इनका साथ नहीं दिया पिता के अंती मीच्छा पुरी करने के लिए उन्होंने अपना सुनर अभवी शित्या कर दिया और जिस लड़की के साथ उनकी शादी होने वाली थी जिससे उन्हें प्रेम था, उससे भेगे छोड़कर गाउँ चले गए और उस लड़की की शादी एक सरकारी होकीन से हो गई उनके लिए मेरे शुद्धा को गलत में समझे ये वो दास्ताद है जो मैं कब से भूल चुकी है आप मेरे देव का है आप की चल्वे की सोगन खा की कहता है मुझ पर विश्वास जाए नहीं प्रभा विश्वास को किसी सफाई की जरूरत नहीं हो जाए मुझे तुम पर पूरा विश्वास है भगवान करें कुमार बेगुना साबित हो जाए लेकिन मुझे भी तो अपना फर्ज अड़ा करना है विश्वास आपने गीता पर हाथ रखकर किसम लिए है कि आप जो कुछ भी कहेंगे सच कहेंगे सिर्व सच कहेंगे कल्पना का खुन मैं नहीं किया है लेकी हुआ है और खुनी बिये और वो मैं है मेरे बड़े भई ने मुझे बचाने के लिए जुर्म आपने उपर लिया है अग्वर्ण क्या आप बता सकते हैं कि आपने कल्पना का खुन क्यूं किया उसने मुझे धोखादिया मेरा अपमान किया वो मेरी जिन्दगी से खेलने लगी थी ओ, इसलिए आपने स्टैश में आकर पिस्टॉल निकाल ली और जो आपकी जिन्दगी के खेल रही थी आपने उसकी जिन्दगी के खेल को खत्म कर ली Your Honor, मेरे काबिल दोस्त गवा के जजबात पर दबाव डाल कर अपनी बाद जबर्दस्ती मनवाने की कोशिश कर रहे हैं Your Honor, गवार अरूं का प्यान गोर तलब है उससे साथ जाहर बता है कि कल्पना की बेवफाई से तंग आकर अरूं ने कल्पना का खुन कर लिए अपने छोटे भाई को कानून की ग्रिफ से बचाने के लिए मिस्टर कुमार ना खुन का इल्जाम अपने सर ले लिए लहादा मैं आप से इल्पिजा करता हूँ के एक बेगुणा भाई को एक बेकसूर भाई को कसूर भाई कीजिए का सदा मिलने से बचाना से ही यह अरूं कुमार क्या बता सकते हैं वो पिस्टोल कहां है जिस ताफ में कर्पना का खुन किया था यह मुझे याद नहीं आपने कर दो जिन्दगे में यह पिस्टोल शलाई थी जी उस राट पहली और आखरी बाई आप मिशना लगा सकते हैं जी नहीं मिलोर्ड गवा के बायन पर गौर कीजिए और गौर कीजिए मुल्जीम कुमार के उस बायन पर जो उसने पुलिस को दिया है जिसमें उसने कभूल किया है कि बंदूख चलने का उसे पुराना शौक है और वर्दाथ की रात को उसने किसी की पिस्टोल चुरा कर कलपना का खुन किया यूर आउनर सरकारी वकील ने बिलकुल बे बुनियाद दलीन पेश की कभाद दरस्तल अपने भाई को बचाने की कोशिश नहीं कर रहा बलकि हकीकत का इदार करके अपनी इमानदारी का सुबूत दे रहा है मेरा कहना है कि मिस्टर कुमार को बड़ी करके मुकदमा आरून पे चलाया जा ने ने ऐसा ने कहिए ऐसा मत सोची ये इंसाफ के साथ बे इंसाफ ही होगी मेरा यकिन कीजी ये रॉनर मैंने पुलीस को जो कुछ बयान किया उसका एक एक लफ सही है गुनेगार मैं हूँ मुझरिम मैं हूँ कलपना का खुन मैंने किया मैंने क्योंके क्योंकि मैंने पिटाजी को वजन दिया था क्यारूम को पढ़ा लिखाकर एक अच्छा इंसान बनाऊंगा वही मैंने किया योर आउनर उसे पढ़ाया लिखाया उसकी शादे की उसका घर बसाया इसलिए जो उसके खुशियों के रास्ते में रुकावट बनने की कोशिश कर रही थी उस औरत को मैंने हमेशा के लिए रास्ते साथा दिया लेकिन ये नादान ये नादान अपने बड़े भाई के फर्स को एसान समझ कर उसका बदला चुकाना चाहता है मेरी जान बचाने के लिए अपने जान कौर्बान करना चाहता है ये ये कानुन को गुम्रा करने की कोशिश कर रही ये राणर जॉस्ता साथ इंसाफ कीजिए उस्तुड्स सदाका रह नहूँ मुझे सदा देजिए मुझे सदा देजिए ये ये राणर भाया बस बस तू यही चाहता है ना के जो सजा मुझे मिल रही है उत्माप पर ले ले आ भाया उसका से वही की रास्ता है वो क्या भाया वो यही है के जितने दिन मैं सलाखों के पीछे बंद रहूं तुझे बड़ा भर अहसास है कि तुने आज तक जो कुछ नादाने में किया सब कुछ घलत है तुझे पस्ताव रहे ताके वही पस्तावा तुझे एक दिन सही इन्सां बदा जिए तुम कुछ भी कहो भाया मेरे जुबान तो मोह नहीं लेका जाए इस हंदेरी कोट्री में मैं तुम्हें अपना जिवन कभी नहीं बिताने दूंगा भईया कभी नहीं बिताने दूंगा अरुन अपना वचन पूरा करने में मुझे जो सुख और संतोष मिलने वाला है तो वो भी मुझसे छीर लेना चाहता है अरुन अगर आज तु अपनी नादाने में कुछ भी कर बैठा तो इसका फल तुझे नहीं मुझे नहीं इस मासून को भुगता पड़ेगा जिसका कोई कसुन नहीं इसके सुहाग पर आजा जाएगी अरुन और इसका सुहाग मेरी आमानत है इसके सवाग मेरी आमानत है, अरुन अरुन, देख, वो देख भगवान का आशिष उजाला बनकर ही संधेरी कोच्री में आ रहा है ये उजाला हम सब के जीवन का उजाला है सब के जीवन का उजाला है शांते, माफ करना ही सबसे बड़ी इंसानियत है दे मेरे भाई को माफ कर देना, शांते, रोते नहीं, रोते नहीं देख, मेरी तर देख, अरे पगली, तो खबराते क्यों है देखते देखते ये दिन भी बीच आएंगे, एक दिन आएगा जब मैं इस जेल से बाहर आजाओंगा मगर उस वक्त तेरा ये बड़ा भाया जवा नहीं रहेगा और बूड़ा हो जाएगा और उसे सहारा की ज़रूरत भी बढ़ेगी और चांती है उस वक्त मुझे सहारा कौन देखा तुम दोनों और और एक और भी तुम दोनों के प्यार कर एक नन्णा सा भूल जिसे मैं सीने से लगादके बढा moltओ व्यसवक्त मां और भाबोजी की आउतमा कोन शांती हो लेगी मां और पाबोजी की आउतमा कोन शांती हो लेगी कर, को हूआ गिता पे हात रखत क्पास्म एक सच कोवगा क्छो में, मैंने कम कार के मैं जूट काँगा जो गीता पे हात रखते करो, ियादालत है, ज्ञाओ अच्छिवात ही मैं गीता पे हात रखते हूँ को चुछ द्हाँगा वह सच कोँगा पुछिए के आप! वोटिया यार है, मैं क्या बताओ सार, हम लोग दोनों साथ कालेज में पढ़ा करते थे हसने की बात नहीं, वो हर साल पास होता था और मैं पेल होता था मैं से बिलाज! सॉरी, सॉरी सॉरी, सॉरी, सॉरी यारून कलपना के यहां अक्सर जाता था क्या आपने कुमा को अरून कलपना के तालुकात के बारे में कुछ बताया था? जूट क्यों बोलो साथ, बताया था क्या बताया था? यही के कलपना के वज़े से अरून को होस्तिल से निकाला गया फिर क्या का? कुमार अरून को फोरण मिलना चाहता था फिर? कुमार ने कहा खुन की अरोम को बचाने के लिए मैं सब कुछ कर सकता हूँ और और क्या आप मुझे गाइए क्यों है वकिर साहँ आप मुझे में यह कहलाना चाहते हैं कि कुमार खूमी है खून किया है अच्छा मान लिजे के उसने खून किया लेकिन आप उसे बचा सकते हैं, आप बड़े वकीर साहर है, मैं दिल से कहता हूँ वकीर साहर हैं, कि वो फुमी नहीं है, वो बहुत अच्छा आद्मी है, बार ने एक आद्मी है, मैं कहता हूँ उसे आप बचा सकते हैं That's all, Your Honor. The witness is yours, Mr. Sharma. Your Honor, Prosecution witness की गवाही मेरे मवक्तिल के हक में है, इसलिए हमें और कुछ नहीं कूछना चाहता हूँ आशा देवी, आप कलपना के यहां कब से काम कर रही हैं? चार-पास साल पर यह बताए, वहां ज्यादा तक कौन-कौन लोग आया करते थे? इन जिनों में तो आरूम बाबू ही जादा आया करते क्या आरूम का कलपना से कभी जगड़ा हुआ? जी नहीं, मालकन तुम से शादी करना चाहते थे शादी की बात तुम्हें कैसे मालू हुई? अवरत-वरत से दिल की बात कहती है, सरकार जिस वक्त खुन हुआ उसरक तुम कहा थी? मैं सामान लेनी बजार गई थी वापस दाने के बाद तुम्हें क्या देखा? मैंने देखा कि मालकन मरी पड़ी हुई थी और चारो तरह खुन पहला हुआ था वहार कोई मौजुद था? जी नहीं, मगर मगर क्या? कमरे में आने से पहले उनको देखा था सिर्फ इन्हें इनके साथ और कोई था? जी नहीं, वो अकेले थी लेकिन उनके हाथ में पिस्टोल था जूरी की राय को मद्दे नजर रखते हुए और कानून के तमाम पहलों पर गार करने के बार मैं इस फैसले पर पहुँचा हूँ के मुल्जिम कुमार ने जान बुचकर पूरे होश औ हवास में इरादतन कलपनादेवी काखुन किया लहादा मैं मुल्जिम को सजा ए मौत तज्विज करता हूँ मैं आप से पूछते हूँ ये कहा काइन साथ है कुर्बानी करने वाले खुद कुर्बा होना पड़े लेकिन आप तो तो तमारे वकील को भी फरस्ता हो गया होगा लेकिन मुझे ने आप वकील हो कवाई और सबोती सब कुछ है एक इनसान की इनसानित की उसके सचारी इमानदारे की कोई केमत नहीं मुझे पुरा फरुज है कि कुमार जैसे इनसान कभी हैवानित की दर्चे तक नहीं किर सकते लेकिन ये सब तो जजद्वाद की बात ने प्रफा नहीं कर्पना के पास कितने लोग जाते थे, उन्में से कोई भी उसका दुश्मन हो सकता है, कोई भी उसका खूइन कर सकता है, भावी, तुम यहां इतनी राद गए? हाँ, मैं इसलिए आया हूँ भाईया, कि अब किसी की जान बचाना, सिर्फ तुम्हारे हाथ है, किसी की जान तो भाईया ने ली है, मेरा मतलब है तुम्हारे पती देवने, कुछ भी हो, मुझे पुरा यकिन है, कि अगर तुम चाहो, तो उनकी जान जरूर बचा सकते हो, तेरे तीरे नीम कश को कोई मेरे दिल से पूछे, भाईया, कलपना के खूण के लिए, और तुम्हारे दिल के खूण के लिए, कुमार को एक नहीं, दो दो फांसी लगनी चाहिए और मेरी राय में फांसी लगनी चाहिए तुम्हें, तो तो क्या असली खुने तुम हो भावी भाईया भी देखो क्या साम अदाग करते हैं यह बच्पन से ऐसा है हाँ मैं तुम्हारा मतलब नहीं संजा इस तस्वीर से मतलब बिलकुल साफ है भाईया चंद तस्वीर बुतां चंद हसीनों के खतूट मरने के बाद तो अपने घर से यही सामान निकलेगा बाकी रही यह तस्वीर ऐधे तस्वीर हैं तो अपने घर के हर कोने में दर्जिनों पड़ी हुई हैं और ऐसे रिवालवर? सिर्फ एक ही और सिर्फ इसी एक ही रिवालवर से तुमने कल्पना का खुन किया बहुत अच्छे बगेर किसी सबूत के सरकारी वकील इस नतीजे पर पहुंचने हैं नतीजे पर पहुंचे हैं बैलिस्टिक एक्सपर्ट और फिंगर पिंड एक्सपर्ट और आगे की करवाई मेरे हाथ में आगे की करवाई मेरे हाथ में समझे? अजया भारी, ऐसी गल्टी ना करना, एक खून के लिए सिर्फ एक शक्स को फांसी लग सकती है, इसलिए चंद घंटे के लिए आप दोनों मेरे महमाने, और महमान नवाजी का फर्ज मयादा करूगा, समझे, बहुत थोड़ा बत रहेंगे है जिलर साथ, क्या मैं आखिर बार अपने भाई से, वो किसी से भी मिलना नहीं चाहते है, अरून बाबू, तुम मुझे इंसे मिलने की जादे दीजिये जिलर साथ, लेकिन यह गयर कानूनी है, कानी, कैसा कानून, एक बेगुना इंसान फांसी पे चाहा दिया जब, और असली खुनी आदाद कर दिया जब, यह कैसा कानून, जबाद दीजिये जिलर साथ, जबाद दीजिये, इसका दवाब अदारत जेतु की है, अरून बाबू, तुमार कीजिये, वक्त हो गया, कुमार बाबू, आपके भाई आपसे मिलने के लिए बहुत ही पलेशानी है, क्या आखरी बार भी आप, नहीं जिलर यह मेरी जिंदगी की सबसे शुबख़ई है, और मैं नहीं चाहता कि ऐसे वक्त पर मैं किसी गासु देखू, आपके कोई आखरी खाहिश, मेरी आखरी खाहिश, हाँ, हाँ, हाँ जिलर, एक है, वो क्या, जब मैं फासी के तखत पर जाओ, तो मेरे कानों में यह पवित्र अश्लोग गुचत रहे, पिता धर्म, पिता स्वर्ग, पिता ही परमनतब, पितरी प्रतिमापन्ने, प्रियंते सर्वतेवुदम। प्रिया, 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 प्रि पिता ही परमीत पहाँ पिता धर्ले पिता स्मयदे पिता ही परमीत पहाँ पितरी प्रती पहाँ पिता ही पिता ही प्रियानी पे शेड़ने यह ली जी, क्योँ गात है Mr. Masur? यह है Mr. Kumar को मिस्टर का ओर्डर, उन्होंने Mr. Kumar को रिहा करने का हपण दे जिया है, और असलिक उनको फ्रस्त में ले लिया गया है Mr. Kumar, आपको रिहा किया जाता है हाँ हाँ, आपको बाइज़त रहा किया जाता है हाँ हाँ, आपको बाइज़त रहा किया जाता है